छह। गुड मॉर्निंग एवरीवन, स्वागत दोस्तों आप सभी का हमारी CA Final FR power कह लीजिए या share based payment Ind AS 102 के रिवीजन लेक्चर में। आज कंप्लीट करेंगे हम Ind AS 102 share based payment, जिसका एग्जाम में आप एक्सपेक्ट कर सकते हो एक question ranging from 8 to 15 marks, usually around 10 to 12 marks. And you समझ लीजिए दोस्तों कि ये सौगात है इंस्टीट्यूट की आपके लिए, जिसमें बहुत मुश्किल होगा कि कोई स्टूडेंट शायद ही इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को सॉल्व ना कर पाए। कभी एग्जाम में टफ आ जाए तो चिंता मत करना कि अरे हमसे नहीं हो पा रहा है, but usually this particular chapter is going to give you a sure shot 8 to 12 marks if you get a question on this in the exam. 4 out of 5 attempts you do get a question on this. Share based payment Ind AS 102 का अगर आप नाम सुनेंगे तो हो सकता है कि आपके मन में ख्याल आए कि मैं ईसॉप जो एम्प्लॉइज को देता हूं ये उसकी अकाउंटिंग प्रिस्क्राइब करेगा, जो कि इस पूरे स्टैंडर्ड का सिर्फ एक पार्ट है। That means unlike जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड या इंटरमीडिएट में आपने guidance note on employee share based payment पढ़ा होगा जिसमें ईसॉप की अकाउंटिंग प्रिस्क्राइब की जाती थी, यहाँ पे हर तरह के शेयर बेस्ड पेमेंट की अकाउंटिंग प्रिस्क्राइब्ड है, लेकिन यहां पर भी अकाउंटिंग को दो मेजर पार्ट्स में सेग्रीगेट किया गया है, wherein the part 1 is employee को अगर आप शेयर्स के आधार पे पैसे दे रहे हो एंड पार्ट 2 is अगर आप कोई गुड्स सर्विसेज असेट्स एक्वायर कर रहे हो और बदले में पैसा शेयर्स के फॉर्म में दे रहे हो। डेफिनेटली बिजनेस कॉम्बिनेशन में भी ऐसा हो सकता है कि आपने एक बिजनेस एक्वायर किया और पैसा शेयर्स के फॉर्म में दिया हो, हालांकि that is something which is specifically covered under 103। यानी आप यूजुअली कह सकते हो कि कुछ एक्सक्लूजन्स होंगे स्टैंडर्ड के, बट अदरवाइज ये स्टैंडर्ड हर वो ट्रांजैक्शन की अकाउंटिंग बताता है जहां पर आप ट्रांजैक्शन में कंसिडरेशन शेयर्स के फॉर्म में देना चाह रहे हैं। चलिए दोस्तों, तो इसी के साथ अब अपन अपना डिस्कशन शुरू करते हैं और once again I will open up the Brahmastra. The board notes which you have are also excellent and you can kind of safely and completely rely on them as well. This is what the Brahmastra looks like, and if we show you the board notes, uh, this is basically what you have in terms of the board note. We will first start with, uh, employee share based payment. अभी आप समझिएगा दोस्तों, ज्यादातर एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो एम्प्लॉय शेयर बेस्ड पेमेंट के पूछे जाते हैं। तो if I am talking about Ind AS 102 share based payment, सबसे पहला मेरा डिस्कशन किससे रिलेटेड होगा? Share based payment which are which I am making to employees.
अब आप एक बात बताओ, अगर आप एम्प्लॉय को शेयर के फॉर्म में पेमेंट दोगे तो कैसे दोगे? एक सिंपल सा लॉजिक है कि एम्प्लॉय को बोला भाई साल दो साल पांच साल काम कर ले और इतने शेयर ले ले, यानी आप उसे अपने इक्विटी शेयर्स दे रहे हो। इस तरह के प्लान्स को कहा जाता है इक्विटी सेटल्ड प्लान्स। एम्प्लॉय ने बोला मैं आपके शेयर लेके क्या करूंगा, मैंने बोला ओनर बन जाना। उसने बोला <laughs> दस करोड़ कंपनी के नंबर ऑफ शेयर है, उसमें से आप मुझे सौ शेयर दे रहे हो और बोल रहे हो ओनर बन जाना, बिलोंगिंगनेस आएगी, खुशी होएगी, क्या मजाक कर रहे हो। हमने बोला मजाक मत उड़ा, तुझे लगता है ऐसी प्रॉब्लम है, नो प्रॉब्लम, हम तुझे जितनी शेयर की प्राइस होगी उतनी कैश दे देंगे। तो तीन साल काम कर, तीन साल के बाद एक शेयर जितने रुपए का मार्केट में ट्रेड हो रहा होगा हम तुझे उतने कैश में बोनस दे देंगे। एम्प्लॉय ने बोला हंसना अच्छा रहा, फायदा ही हुआ अपना, तो ठीक है, सेल्फ रिस्पेक्ट थोड़ा खराब हुआ बट पैसे मिल गए। कैश सेटल प्लान्स। और ऐसा भी हो सकता है कि हम एम्प्लॉय को ऑप्शन दे दें कि भाई तेरे को इक्विटी चाहिए तो इक्विटी ले लेना, कैश चाहिए तो कैश ले लेना। इसका मतलब we are giving an option to settle it in equity और सेटल इट इन कैश। ये जो सेकंड कैटेगरी है इसको आप लोग एसएआर के नाम से जानते होंगे, स्टॉक अप्रिसिएशन राइट्स। और इसी तरह से अदर देन एम्प्लॉय है तो उस केस में we will have a different discussion. आज का लेक्चर भी अवेलेबल रहेगा या तो पूरा ऐप पर या फिर यूट्यूब पर, लेक्चर के बाद बता दिया जाएगा आपको। अब आप समझिए यहाँ पे कि दोनों में फर्क इतना सा है कि अगर आप एम्प्लॉय को शेयर के आधार पे पैसे दे रहे हो तो उस सिचुएशन में किसकी फेयर वैल्यू आपको लगता है आप निकाल सकते हो। मतलब यह कि मेरी कंपनी में एक एम्प्लॉय ने ज्वाइन किया और मैंने उस एम्प्लॉय की आंखों में वो तेज देख लिया। तो let's say twenty years ago जब सुंदर पिचाई ने गूगल ज्वाइन किया तो वहां के डायरेक्टर्स ने देखा कि ये लड़का आगे जाके कुछ करेगा, कुछ तो है इसमें। तो सुंदर पिचाई को कहा गया कि सुंदर तुम्हारे पास दो ऑप्शन है, तुम चाहो तो हम तुमको रिक्रूट करते हैं and we will pay you let's say for example a million dollar salary, और if you want we can give you shares of Google, you decide. तो अपन थोड़ा सा अपने भारतीय कॉन्टेक्स्ट में बात करते हैं तो दस लाख रुपए की सैलरी उसे ऑफर की गई, उसे कहा गया सैलरी नहीं चाहिए तो तुम ऑल्टरनेटिवली चाहो तो you can say ten thousand shares हम आपको गूगल के दे सकते हैं। ऑब्वियसली बात है, let's say for the sake of example Sundar ने कहा कि नो प्रॉब्लम, आप हमें दस हजार शेयर्स दे दीजिए।
अब मुझे एक बात बताओ यहाँ पे कि आप अगर सुंदर को दस हजार शेयर दे रहे हो और ये दस हजार शेयर्स के बदले में आप उससे क्या ले रहे हो? हो सकता है हमने कहा कि यार हम तुमसे फेस वैल्यू जितनी शेयर की है, पेड अप वैल्यू जितनी है उतनी प्राइस ले लेंगे। तो एक शेयर की एक्सरसाइज प्राइस उसकी फेस वैल्यू के बराबर दस रुपए के बराबर हो गई, लेकिन वो शेयर हो सकता है मार्केट में दस रुपए से कहीं ज्यादा प्राइस पर ट्रेड हो रहा हो, इसीलिए सुंदर ने ये शेयर लेने की बात करी है। मेरा एक छोटा सा सवाल आपके सामने इतना सा है कि इस पर्टिकुलर केस में लेट्स से कि I am issuing a share which is of, uh, thousand rupees at a ten rupee price to my employee against which he'll be working for X years with me. And, uh, in this case, what should I do? तो मैंने कहा भाई तीन साल काम करो, तीन साल काम करोगे तो लेट्स से हम आपको क्या करेंगे, टेन थाउजेंड शेयर्स देंगे और एक शेयर आज दस रुपए का है, आज मार्केट वैल्यू उसकी हजार रुपए। अब आप, अ, अग्री हो गए और आपने मान लिया। तो क्वेश्चन ये उठा इस छोटे से एग्जाम्पल में कि, अ, क्या मैं सिंपली जब शेयर इशू करूंगा तो ये मान लूं कि दस रुपए की फेस वैल्यू का शेयर दस रुपए पे इशू हुआ एट जीरो प्रीमियम, तो मैंने एम्प्लॉय से तीन साल तक बिना कोई सैलरी के काम करवा लिया और शेयर मैंने फेस वैल्यू पे इशू कर दिया। एक्चुअल में लीगली ऐसा ही हुआ है, बट सब्सटेंस में आपने उससे जो तीन साल की सर्विस ली उसके बदले में आपने अपना प्रीमियम फोरगो कर दिया है। और अगर प्रीमियम फोरगो हुआ है तो हम तो इतने सारे इंड एएस पढ़ के आ चुके हैं, इंड एएस के लॉजिक वही रहते कि भैया ये जो आपने किया है इसमें हम तो ये मानेंगे कि अगर आपने पूरे पैसे शेयर पे आज मार्केट प्राइस के अनुसार लिए होते तो आपको कितने रुपए मिलते और बदले में आप सिर्फ कितने रुपए ले रहे हो। दैट मींस आज लेट्स से फॉर एग्जांपल इस शेयर की प्राइस थाउजेंड रुपीज है और आप उससे टेन रुपीज ले रहे हो, इसका मतलब कि आप उसे नाइन हंड्रेड एंड नाइनटी रुपीज कम पे शेयर इशू कर रहे हो और ऐसे आप थाउजेंड शेयर्स इशू कर रहे हैं तो इसका मतलब नाइन हंड्रेड एंड नाइनटी थाउजेंड यानी नौ लाख नब्बे हजार रुपए का आप उसे फायदा पहुंचा रहे हो। And if you are giving him a benefit of nine lakh ninety thousand rupees by sacrificing your premium on these particular shares, Ind AS का लॉजिक ये है कि ये नाइन लाख नाइनटी थाउजेंड रुपीज को आप आपके एम्प्लॉय की सर्विस कॉस्ट मान लो। तो समझो सिंपल सी बात कि अगर मैं आपको दस रुपए आपसे लेके आपको एक शेयर देता हूं दस का, तो आप नॉर्मल अकाउंटिंग एंट्री करोगे equity share credit bank debit ten.
लेकिन इस इंड एएस के आ जाने के कारण इंड एएस कहता है कि आपने कितने रुपए के शेयर्स उसको दिए, हजार के दस रुपए में नौ सौ नब्बे रुपए का आपको नुकसान हुआ है। ये 990 का नुकसान का कारण क्या है? It is basically that we have taken services of the employee. तो आप ये मानिए कि आपने 990 का प्रीमियम रिकवर किया है। अगर आप प्रीमियम रिकवर करते तो एंट्री क्या होती है आपकी? बैंक अकाउंट डेबिट होता है एक हजार से। तो इस पर्टिकुलर केस में अगर मैं पूरे हजार रुपए पे शेयर इशू करता तो मेरी एंट्री होती bank account debit one thousand bucks, share capital credit ten bucks and security premium would have been credited by 990 bucks. लेकिन एक्चुअल में तो मैंने सिर्फ दस रुपए ही रिकवर किए हैं, इसका मतलब कोई प्रीमियम रिकवर नहीं किया। इंड एएस बोलता है हम एंट्री आपसे क्या कराएंगे, तो आपकी एंट्री पहली वाली हो नहीं सकती because वैसा हुआ नहीं है, दूसरी वाली हम चाहते नहीं है, तो हम ये कहेंगे कि टेन रुपीज हमने बैंक में रिकवर किया, नाइन हंड्रेड नाइन्टी का एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस था, दस का शेयर कैपिटल, नौ सौ नब्बे रुपए प्रीमियम में जाएगा। यानी सीधी सी बात है, जो आपने प्रीमियम सेक्रीफाइस किया उसको एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस बुक कर दो। ये अकाउंटिंग है जब भी आप एम्प्लॉय को शेयर बेस्ड पेमेंट फायदा पहुंचाते हो। वहीं पे अगर आप कोई दूसरी गुड्स और सर्विसेज शेयर के बेसिस पे लेते हो तो वहां पे हम शेयर की प्राइस को बेस ना बनाते हुए जो गुड्स और सर्विस हमें मिली है उसकी प्राइस को बेस बनाते हैं। तो इसी की जगह अगर आपको ये कहा जाता है कि मैंने एक एट हंड्रेड रुपीज की कोई एसेट खरीदी और उसके बदले में मैंने दस रुपए का एक इक्विटी शेयर इशू कर दिया जिसकी मार्केट वैल्यू हजार रुपए चल रही थी, पर हमारी डील ही ऐसी थी कि एक इक्विटी शेयर दस रुपए की फेस वैल्यू का देंगे, मार्केट वैल्यू हजार है पर बदले में शेयर आठ सौ का आएगा। तो उस केस में इंड एएस बोलता है कि अगर आप कोई गुड्स या services other than employee benefit service ले रहे हैं तो उस केस में गुड्स और सर्विस की जो फेयर वैल्यू है वो माना जाएगा कि आपने रिकवर की है। इसका मतलब आपका प्रीमियम कितना होगा, वो value minus the face value. लेकिन एम्प्लॉय के केस में उल्टा होगा, हमें किसकी फेयर वैल्यू देखना पड़ेगी, जो शेयर हमने दिया उसकी, और हम देखेंगे कि उस शेयर की फेयर वैल्यू जो हमने, इनफैक्ट जिस फेयर वैल्यू का शेयर हमने दिया है माइनस जो उसकी एक्सरसाइज प्राइस हमने उससे चार्ज की है, यानी जितने पैसे उससे रिकवर किए हैं, वो जो डिफरेंस है वो एम्प्लॉय बेनिफिट का एक्सपेंस है। इसका मतलब ये हुआ दोस्तों कि अगर एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस मेरा यहां पर इस पर्टिकुलर एग्जाम्पल में 990 रिकॉर्ड हो रहा है तो ये कब रिकॉर्ड होगा? तो क्या एम्प्लॉय को मैंने ऐसा बोला क्या कि तू आज ज्वाइन कर और आज एक शेयर ले ले? नहीं, मैंने उसे कहा कि चलो आज ज्वाइन करो और let's say for example साल भर काम करोगे तो हम तुम्हें इतने शेयर देंगे। तो इंड एएस कहता है कि ये जो आपका 990 रुपीस का एक्सपेंस है ये कितने पीरियड का है? One year. If you are asking him to stay for one year.
तो आप एक साल भर में इसे खर्चा बुक करना। Suppose let's say for example मैंने उसे बोला आप तीन साल स्टे करोगे तो आपको मिलेगा। अब क्वेश्चन इंटरेस्टिंग हो गया, तो एम्प्लॉय को आप फायदा पहुँचा रहे हो, तीन साल अगर वो आपके साथ काम करता है तो कितने रुपए का, नाइन हंड्रेड एंड नाइंटी रुपीज का, क्योंकि अपन उसे एक शेयर देंगे टेन रुपीज का जिसकी आज मार्केट वैल्यू वन थाउजेंड रुपीज है। तो आज ही समझ में आ रहा है नाइन नाइंटी का बेनिफिट है। आगे की मार्केट वैल्यू चेंजेस को इग्नोर करूँ तो नाइन नाइंटी का उसका बेनिफिट जो मैं दे रहा हूं उसे कितने साल में खर्चा बुक करना है, एसएलएम बेसिस पे थ्री इयर्स में। तो हर साल कितना खर्चा बुक करूंगा, थ्री हंड्रेड एंड थर्टी। तो ये थ्री हंड्रेड एंड थर्टी रुपीज का जो खर्चा है इसको मैं क्रेडिट कैसे करूंगा? इसका मतलब ये हुआ कि मेरे एग्जाम्पल में ईयर वन में मेरी एंट्री क्या होगी, I have to book employee benefit expense debit. तो let's say year one में कितना डेबिट होगा, three hundred and thirty, and this is like, uh, during the year or end of the year. Year 2 में again I'll have to debit 330. Year 3 में again I'll have to debit 330. तो 990 का मेरा एक्सपेंस बुक हो गया। But my bigger question is कि मैं क्रेडिट कम वक्त क्या करूँ इसमें? Can I credit security premium? The answer is, अगर आप सिक्योरिटी प्रीमियम क्रेडिट करोगे तो लोगों को लगेगा कि इस साल आपने शेयर इशू किया और प्रीमियम मिला है, जबकि एक्चुअल में प्रीमियम मिला नहीं है। और security premium is a Companies Act concept, it's a legal concept, and since it's a legal concept you can not do a छेड़छाड़ विद इट. इसलिए इंडिया सिक्योरिटी प्रीमियम जैसे शब्दों का नाम नहीं यूज करता है। वो बोलता है इनफैक्ट आप इसे सिक्योरिटी प्रीमियम की बजाय एक रिजर्व बना दीजिए जिसे नाम दिया जाएगा शेयर बेस्ड पेमेंट रिजर्व। आपकी एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस पीआरएल में जाएगी अनलेस वो एम्प्लॉय कोई आपकी इंस्टॉलेशन ऑफ मशीन वगैरह का काम कर रहा है तो कैपिटलाइज होगी, अदरवाइज ये पीआरएल में जाएगा और शेयर बेस्ड रिजर्व इकट्ठा हो जाएगा। तो इफेक्टिवली आप ये जो शेयर बेस्ड पेमेंट रिजर्व इकट्ठा करोगे ये बैलेंस शीट में कहां दिखेगा? This will be shown under equity as a part of other equity. This is just like any other reserve. Why? Because at the end of the life of this particular ESOP, this is actually going to get transferred to security premium. So when the options or ESOPs will be exercised, in my simple example on exercise date, I am at the end of, let's say, third year going to receive 10 bucks, but my share capital face value is 10 bucks, but I have to recognize a security premium of 990 rupees, and this 990 would be basically nothing but transfer of SBP reserve which I have created all this while. Wow, इतना सिंपल। जी हाँ। तो इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों, प्रैक्टिकली स्पीकिंग यहाँ पे बातों ही बातों में आपने शेयर बेस्ड पेमेंट की क्या अकाउंटिंग होती है इसका लॉजिक समझ लिया। और इसका लॉजिक सिंपल सा क्या है कि आपको कुछ नहीं करना है, आपको ये सोचना है कि जिस दिन आपने एम्प्लॉय को ईसॉप ग्रांट किया है उस दिन आप देखो कि उसको कितना फायदा आप पहुंचा रहे हो और वो फायदे को आप कितने साल उससे काम करवा रहे हो, उतने सालों में आप एसएलएम बेसिस पे इसको बुक कर दो। और ऐसा करने से आपको क्या क्रेडिट करने को मिलेगा, एसबीपी रिजर्व, ना कि premium. But at the end जब वो एक्सरसाइज होगा तो उस केस में आप क्या कर देंगे, एसबीपी रिजर्व को प्रीमियम में ट्रांसफर कर देंगे। कूल।
अब इसमें अगला सवाल ये उठता है कि सर ये तो बहुत ही सिंपल है, फिर इसमें क्या हो गया अपना ये? हा, हा, हा। इसमें आएंगे अब रोमांच। कैसे रोमांच आएंगे? सर शेयर की मार्केट प्राइस अगर बढ़ गई तीन सालों में तो उसका क्या करेंगे? सर जरूरी थोड़ी नहीं एक एम्प्लॉय को दिया हो सकता है हमने ग्रुप ऑफ एम्प्लॉय को दिया हो, हो सकता है उसमें से कुछ एम्प्लॉय छोड़ के चले जाए, कुछ कंटिन्यू कर लें। सपोज मैंने ये स्कीम एक हजार एम्प्लॉय को दी और बोला है तीन साल रुकोगे तो तीन साल बाद हम तुम्हें इतने शेयर्स देंगे। तो अगर कोई employee let's say for example first year में था पर सेकंड ईयर में नहीं था, तो क्या हमने फर्स्ट ईयर में उसका प्रोविजन बनाना है? और बनाया होगा तो क्या सेकंड ईयर में रिवर्स करेंगे? करेंगे तो रेट्रोस्पेक्टिवली करेंगे या प्रोस्पेक्टिवली करेंगे? सपोज सर तीन साल पूरे हो गए और किसी एम्प्लॉय ने नहीं दिए पैसे और एक्सरसाइज नहीं किया, ऐसा क्यों हो सकता है? हो सकता है शेयर की प्राइस इतनी बड़ी नहीं हो या कम हो गई हो जिस कारण से उसने नहीं किया, तो लैप्स हो गई ईसॉप, तो क्या होगा? सर ऐसा भी तो हो सकता है कि हमने ईसॉप में कई सारी कंडीशंस डाल दी हो कि एम्प्लॉय तुम्हें तीन साल रुकना पड़ेगा, सिर्फ एक ये सर्विस कंडीशन नहीं डाली है तीन साल रुकने की, हो सकता है हमने दूसरी भी कंडीशन डाल दी हो कि तुम्हें तीन साल रुकना पड़ेगा तो हम तुम्हें ईसॉप देंगे और ईसॉप तुम्हें फेस वैल्यू पे देंगे, प्रोवाइडेड कंपनी हर साल प्रॉफिट में रहे। अगर कंपनी किसी भी साल लॉस में रह गई तो हम तुम्हें two times of the face value पे देंगे, यानी एक्सरसाइज जो उसकी प्राइस है वो चेंज कर देंगे। या हमने कहा कि कंपनी के प्रॉफिट जिस दिन एक करोड़ पार होंगे उस दिन तुम्हें ईसॉप मिलेगा, तो हमें मालूम ही नहीं है पहले साल में पार हो गए तो पहले साल में, दस साल में पार हुए तो दस साल बाद। आई I mean mean, इसका मतलब क्या हो सकता है, एक ट्रांजैक्शन में जिसमें आप एम्प्लॉय को ईसॉप ऑफर कर रहे हो उसमें अलग-अलग प्रकार की पॉसिबिलिटीज आ सकती है with respect to conditions, with respect to estimates. This is all what we have to discuss. ये पूरा डिस्कशन हमारा किसका पार्ट कहलाएगा? This is something which is going to be termed as equity settled share based payment plans. तो इस केस में what we can do is we let's kind of do a quick recap of the terms first, और इसके लिए आप बोर्ड नोट्स निकाल लीजिए। If you are having the board notes print out with you, this is going to be page number 777. Wow, such a lucky triple seven number. बहुत बढ़िया। सबसे पहले आप अगर ये बोर्ड नोट रेफर करें तो इसमें आप कुछ टर्म्स को समझ लीजिए, because it is critically important for you to understand कि जब आपके पास कोई क्वेश्चन आता है शेयर बेस्ड पेमेंट का तो उसमें आपको exercise date, vesting date, exercise period, grant date, इस तरह की कुछ टर्मिनोलॉजी देखने को मिलेगी। तो you should have to be aware about these terms. तो we will first quickly go through these particular terms. हम क्या पढ़ रहे हैं? We are discussing equity settled share based payment plans to my employees, यानी अल्टीमेटली मैं उसको शेयर के बराबर कैश नहीं, शेयर्स दूंगा आफ्टर अ पीरियड। सबसे पहले मैंने एम्प्लॉय को फर्स्ट अप्रैल 2017 को ईसॉप की एक स्कीम अनाउंस करके दी।
जिस दिन मैंने कहा कि शेयर की फेस वैल्यू टेन रुपीज थी, मार्केट वैल्यू फोर्टी रुपीज थी, मैंने बोला जा जा मेरे चीते जा, दस रुपए में तुझे शेयर देंगे। तो लेट्स से ये एम्प्लॉय कौन है मेरा, सुंदर। सुंदर को मैंने बोला सुंदर मैं तुम्हें दस रुपए में शेयर दूंगा, हेलो, जिसकी आज मार्केट वैल्यू फोर्टी रुपीज है। तो आज देखो आज सुंदर को क्या लग रहा है, देख के कितना फायदा दिख रहा है सुंदर को। तो Sundar is seeing that he is getting a benefit of thirty rupees. लेकिन अब इंड एएस का लॉजिक समझिए। इंड एएस कहता है कि तीस रुपए का बेनिफिट आपको आज दिख रहा है, पर ये कब, जब शेयर आपको आज दस रुपए में मिल जाता है। ये शेयर आपको आज नहीं मिलेगा, कुछ समय बाद मिलेगा। तो इसके ऊपर एक सर्विस कंडीशन डाली गई है कि तीन साल काम करना पड़ेगा। इसे बोलते हैं vesting period, that the shares will और the ESOP will vest after three years. तो मुझे एक बात बताओ, अगर आपको कोई फोर्टी रुपीज का शेयर आज टेन रुपीज में देता है तो डेफिनेटली उसने आपको थर्टी का बेनिफिट पहुंचाया है, पर वो बोलता है आज नहीं, तीन साल बाद। तो अब आप बताइए आपका बेनिफिट कितना है। हो सकता है आप बोलो कि मेरा बेनिफिट थर्टी रुपीज से कम है क्योंकि आज नहीं तीन साल बाद मिल रहे हैं। ये भी हो सकता है आप बोलो नहीं यार बेनिफिट तो बहुत ज़्यादा है क्योंकि तीन साल बाद तो ये शेयर शायद फोर्टी की बजाय फिफ्टी का हो जाएगा और मुझे तब दस में मिलेगा, तो इसका मतलब मेरा फोर्टी का बेनिफिट है। पर फोर्टी का बेनिफिट आज नहीं तीन साल बाद है, तो क्या मैं उसकी कोई प्रेजेंट वैल्यू लॉजिक निकालूं तो आज उसकी क्या वैल्यू आएगी। तो इंड एएस कहता है कि यार सही मायने में ये एक तरह का ऑप्शन प्राइसिंग जैसा ही तो हो गया। अगर आप लोग थोड़ा बहुत एस एफ एम समझते हैं और याद भी रखते हैं दिमाग में, तो आप दो मिनट के लिए आपकी एस एफ एम की डेरिवेटिव्स वाली हार्ड डिस्क अगर लगाएंगे तो आप सोच पाएंगे दोस्तों, डिपेंडिंग ऑन आपकी हार्ड डिस्क है या रैम, सॉरी एस एस डी, कि uh, जब हम कोई ऑप्शन किसी को देते हैं तो हमें उससे प्रीमियम मिलता है। मैं किसी को अगर ऑप्शन देता हूं कि भाई मैं तुझे जो शेयर आज चालीस रुपए का है उसे तीन साल बाद दस रुपए में देने को तैयार हूं, तो आज आप उससे कितना प्रीमियम ले पाओगे? Possibility number one thirty rupees, possibility number two thirty rupees plus possible capital appreciation minus a discounting factor. हालांकि डिस्काउंटिंग फैक्टर भी कब लगेगा, जब आज प्रीमियम अपफ्रंट वो पे कर रहा है। मैंने उसमें कहा कि प्रीमियम भी तुझे आज पे नहीं करना है, तीन साल बाद पे करना, तो डेफिनेटली उसकी वैल्यू और बढ़ जाएगी। और मैंने उसे कहा कि थ्री इयर्स के बाद तू हमसे शेयर दस रुपए में ले सकता है जो आज फोर्टी रुपीज का है, और उसके बाद ऐसा नहीं है कि तीन साल पूरे हुए तो उसी डेट पे लेना है, उसके बाद हम तुम्हें एक साल का समय देंगे, जब तुम्हारी इच्छा है आना और बोलना कि ये लो दस रुपए और शेयर दे दो। तो इस कारण से हो सकता है कि इस ऑप्शन के लिए और ज्यादा प्रीमियम मुझे मिल जाए। तो इंड एएस कहता है कि आज जो आप देख रहे हैं कि मार्केट वैल्यू फोर्टी और एक्सरसाइज प्राइस टेन है, इसका डिफरेंस थर्टी is intrinsic value. क्या है बेटा? Intrinsic value. This is not something which is to be used for the purpose of accounting. We will have to rather calculate a fair value.
और ये फेयर वैल्यू आपको क्वेश्चन में दी जाएगी क्योंकि इसको निकालने के लिए you may have to use a Black Scholes model और a binomial option pricing model और some kind of a model which we don't have to, but that actually can not be directly also use because there can be sort of other factors. Normally ESOP जो दिए जाते हैं उसमें लॉक इन भी होता है कि आपको तीन साल बाद हम इतने शेयर्स देंगे इतने कम रुपए पे, लेकिन ये शेयर आप तीन साल, दो साल, एक साल तक बेच नहीं पाओगे, यानी there are post vesting restrictions as well. For all these particular reasons, you cannot calculate and I cannot calculate the fair value. It's going to be a very, you can say, uh, it would require a lot of experience on valuation of options. इसलिए क्वेश्चन में आपको ये फेयर वैल्यू दी जाती है, जो जरूरी नहीं है कि इंट्रिंसिक वैल्यू से कम हो या ज्यादा हो। It could go other way round depending purely on what the conditions, other conditions are associated with it. तो ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जो आपकी फेयर वैल्यू को अफेक्ट करेंगी, जैसे कि non vesting conditions. Non vesting condition का मतलब आपको शेयर मिलने के बाद आपके ऊपर कोई कंडीशन है, तो ये वेस्टिंग के लिए जरूरी नहीं है, बट उसके बाद की है, लॉक इन है। Length of exercise period, what is exercise period? मैंने कहा कि आपको तीन साल के बाद हम शेयर देंगे, पर तीन साल के बाद आप अगले तीन साल में कभी भी हमसे शेयर ले लेना। तो इससे तो एम्प्लॉय बहुत खुश है। क्यों? क्योंकि वो बोलेगा कि यार मेरे पास आगे के तीन साल का पीरियड है तो मैं तो रुक सकता हूँ, जब शेयर एकदम हाई पीक पे जाएगा तब लेने की कोशिश करूँगा। पर वहीं मैंने एम्प्लॉय को बोला तीन साल पूरे करने पे तुमको शेयर दिया जाएगा और एक महीने में डिसाइड करना होगा तुमको शेयर लेना है या नहीं। तो हो सकता है तीन साल बाद उस एक महीने में शेयर एक्स्ट्राऑर्डिनरली लो पर या हाई पर चल रहा हो। अगर वो एक्स्ट्राऑर्डिनरी लो पे चल रहा है, उस समय मार्केट बहुत डाउन है, तो आपको एक्सरसाइज शायद ना कर पाओ, तो आप क्या बोलोगे यार इस कारण से इस ऑप्शन की फेयर वैल्यू कम है। There could be expected changes in the prices, discounting factor, all that stuff. So you don't have to give any of the factors, you'll be getting a fair value in the question. कभी नहीं आई सर ऐसा तो नहीं होगा। हालांकि Ind AS कहता है कि अगर किसी सिचुएशन में किसी शेयर की फेयर वैल्यू नहीं निकाली जा सकती है तो फिर उस केस में अकाउंटिंग कैसे होगी, तो there is a special accounting treatment जो अपन एंड में डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे आपकी जो भी फेयर वैल्यू आपको निकालना पड़ेगी। Let's say for a moment we are assuming that the fair value is thirty, तो let's assume it to be thirty only for the moment, as in just for the purpose of explanation. तो मैंने एम्प्लॉय को कहा कि मैं तुझे दस रुपए में एक चीज दूंगा जिसकी आज मार्केट में कीमत फोर्टी रुपीज है और ये तुझे तीन साल बाद मिलेगी और तीन साल पूरे होंगे इसके थर्टी वन थ्री ट्वेंटी पे, और उसके बाद मैंने उसको एक साल का एक्सरसाइज पीरियड दिया है। मैंने बोला उसके अगले एक साल में तू जब चाहे तब शेयर मेरे क्या कर सकता है, मुझको पैसे देके ऑप्ट कर सकता है। एक्सरसाइज प्राइस टेन रुपीज है। फेयर वैल्यू इसकी मैंने कितनी निकाली है, थर्टी। ध्यान रखना एग्जाम में अगर क्वेश्चन में फेयर वैल्यू ऑफ ऑप्शन लिखा है तो that is basically the difference between, that is basically the fair value of option and not the shares. Share की फेयर वैल्यू को नॉर्मली क्वेश्चन में फेयर मार्केट वैल्यू लिखा जाता है।
अब आप बताओ क्या करोगे? तो अगर मैंने थर्टी रुपीज की फेयर वैल्यू अज्यूम करी है, एस एल एम बेसिस पे मैं इसे over the vesting period of three years खर्चा बुक करूंगा, तो हर साल मेरा खर्चा कितना बुक होएगा? Employee benefit expense to share based payment reserve ten rupees. लेकिन सर अगर एक साल पूरा होने पे शेयर की मार्केट प्राइस चेंज हो गई, that's such a wonderful question you have asked. तो सपोज फॉर एग्जांपल थर्टी वन थ्री एटीन पे शेयर की मार्केट वैल्यू चेंज हो गई, कितनी थी पहले? फोर्टी। एफ एम वी लिखूं तो समझ जाना मार्केट वैल्यू है। लेट्स से ये फोर्टी सिक्स हो गई, तो मैं क्या करूंगा? ये फोर्टी सिक्स रुपीज दोस्तों ट्रिन ट्रिन कहलाएगा। किसी बच्चे ने चैट में पूछा है ट्रिन ट्रिन का मतलब क्या होता है, तो दोस्तों ये क्वेश्चन में अगर आपको इन्फॉर्मेशन दी है तो इसको आपको इग्नोर मारने का, इससे कोई लेना देना नहीं है। काय को मैंने वापस से बोलना पड़ेगा शायद, क्योंकि यूट्यूब पर है तो कई सारे दूसरे बच्चे देख रहे होंगे। एक बार इंस्टीट्यूट ने मल्टी डिसिप्लिनरी केस स्टडी वाले इलेक्टिव के आखिरी सिक्स्थ ऑप्शन वाले पेपर में एक सवाल पचास मार्क का पूछा, बताओ कौन सी चीज है जो लाल है और ट्रिन ट्रिन करती है। लोग बेचारे कंफ्यूज हो गए, ऑप्शन में छोड़ आया क्वेश्चन, सजेस्टेड आंसर आया टमाटर। हमने बोला अरे वो ट्रिन ट्रिन कहाँ करता है, इंस्टीट्यूट ने बोला तो हमने कंफ्यूज करने के लिए दिया था। सबसे वाहियात जो आपने अपने जीवन में सुना हो। क्या सर जोक? हाँ जी joke sir, is this a joke? I mean what a joke. तो ट्रिन ट्रिन मतलब आपको इग्नोर करना है, आपको कंसिडर नहीं करना है, you are least bothered with it. ये सिर्फ क्वेश्चन में दिया है आपको कंफ्यूज करने के लिए, हमें इससे कोई मतलब नहीं है। सर इसके पीछे कोई लॉजिक है क्या कि हम बात की फेयर मार्केट वैल्यू चेंजेस क्यों कंसिडर नहीं करते हैं? बहुत बड़ा लॉजिक है दोस्तों। लॉजिक ये है कि इंड एएस ऐसा कहता है कि भैया अगर आज आपने एम्प्लॉय को बोला कि फोर्टी का शेयर मैं तुझे दस पे दूंगा, तो आज के बाद जो शेयर की प्राइस के मूवमेंट्स हो रहे हैं ये सारे मूवमेंट्स इफेक्टिवली क्या हैं? That is all a speculative gain loss of the employee and not of the company. तो ये एम्प्लॉय एक तरह से क्या करेगा, उसका नुकसान फायदा है अगर आगे प्राइस कम ज्यादा हो रही है, कंपनी का कुछ नहीं है। यानी आप सही मायने में समझो तो आप यूं समझ सकते हो दोस्तों कि आज अगर कंपनी का शेयर फोर्टी का है और मैंने एम्प्लॉय को बोला ले फोर्टी का शेयर मैं तुझे फोर्टी में दूंगा पर तीन साल बाद, ये रियल ईसॉप है, ये रियल ईसॉप है। आई मीन सभी रियल है सर, मतलब इसमें आपका इंटेंशन एक्चुअल में एम्प्लॉय को ये कहना है कि employee let's work together, let's be a team. क्यों? क्योंकि तू कंपनी के अच्छे के लिए काम करेगा। तो आज तू कंपनी जब ज्वाइन कर रहा है तो चालीस का शेयर है, हम तुझे चालीस पे देने की बात कर रहे हैं, हम तुझे आज कोई फायदा नहीं दे रहे, पर हम कह रहे हैं तीन साल में पूरे दृढ़ संकल्प के साथ, पूरी मेहनत, शिद्दत, जोश के साथ काम करेगा तो शेयर की प्राइस अगर तूने चालीस से बढ़ाकर सौ पर पहुंचा दी तो बता इसका फायदा किसको होगा? क्या सिर्फ अपने शेयर होल्डर को या तुझे भी? एम्प्लॉय एकदम जोश में बोले यस यस, काम करेंगे बेटा, बहुत काम करेंगे, शेयर की प्राइस बढ़ाई।
तो ये सबसे पहले शुरुआत ये इन्फोसिस ने की थी, ये कहानी आप लोगों ने सबने सुन रखी होगी। उनके पास नारायण मूर्ति साहब के पास पैसे नहीं थे अपने एम्प्लॉय को शेयर देने के लिए, तो उन्होंने बोला कि यार आधी सैलरी आप कृपा करके कैश में ले लो और आधी हम शेयर्स के फॉर्म में दे सकते हैं। ड्राइवरों तक को उन्होंने अपनी आधी आधी सैलरी किसके फॉर्म में दी, उन्होंने शेयर्स के फॉर्म में दी। शेयर्स के फॉर्म में दी तो ऐसा नहीं है कि उन्होंने शेयर के फॉर्म में दी तो सस्ते में दे दी। उन्होंने क्या किया, उन्होंने लेट्स से फॉर एग्जांपल दस रुपए का शेयर था तो ड्राइवर को बोला कि यार तेरी तीन हजार की सैलरी है, सॉरी भाई अभी पैसे थोड़े हमारे कम है, लेट्स से फॉर एग्जांपल उसकी दस हजार की सैलरी है, हमने बोला पांच हजार रुपए कैश ले ले, पांच हजार के हम तुझे क्या करते हैं, दस रुपए का हमारा एक शेयर है, तुझे पांच सौ शेयर दे देते हैं। और वो दस रुपए का शेयर बढ़ बढ़ के सत्रह हजार रुपए पहुंच गया। बोनस स्प्लिट लगा के काट पीट के सब करके आज की तारीख में उस शेयर की वैल्यू वन पॉइंट फाइव लाख जितनी आती है। आप समझ रहे हो दोस्तों, उस ड्राइवर के पास आज तीन ड्राइवर और दो बीएमडब्ल्यू है। यानी क्या हुआ, जब वहां पे इन्फोसिस ने इस तरह के शेयर दिए तो उसका उद्देश्य ये नहीं था कि वो एम्प्लॉय को बोले कि कैश मेरे पास, मैं तुझे क्या करता हूं, मेरी कंपनी का मार्केट में जो शेयर चल रहा है उससे कम पे दे देता हूं ना। उसका तो बहुत ही अपने आप में एक नेक उद्देश्य था, क्या कि शेयर का दस रुपए की कीमत है तो मैं दस रुपए तुझे एक तरह से अपना जो ऑब्लिगेशन है वो पे करने के लिए शेयर इशू करना। यहां तक ठीक था, कोई दिक्कत नहीं थी। पर धीरे धीरे कंपनियों ने क्या बोला कि इससे मैं अपने पीआरएल में एक्सपेंस कम बुक कर लूंगा। कैसे? क्योंकि हर एम्प्लॉय अब क्या मांग रहा है, ईसॉप इन्फोसिस को देख के हर ड्राइवर को लग रहा है कि उसकी भी बीएमडब्ल्यू होगी, और होना भी चाहिए सोच ऐसी। पर इस चक्कर में हो ये रहा है कि अब कंपनियों ने बोला कि अरे वाह ये तो बहुत बढ़िया तरीका है, अगर अपने पी एंड एल में खर्चा कम दिखाना है तो एक काम करो, एम्प्लॉय अगर दस लाख की सैलरी वाला एम्प्लॉय है तो उसको एक काम करते हैं दस लाख में से नौ लाख रुपए कैश दे देते हैं और एक लाख रुपए के अपन उसको शेयर्स की क्या करेंगे, डिस्काउंटेड प्राइस पे इशू करने की बात करते हैं, साल भर काम कर इतने शेयर ले ले, आज की मार्केट वैल्यू से एक लाख रुपए कम पे। एम्प्लॉय भी मान जाएगा, उसको भी बढ़िया है चांस रहेगा कि आगे अगर शेयर की प्राइस बढ़ गई तो स्पेकुलेटिव गेम होगा। और हमारे केस में क्या होगा, प्रीमियम सैक्रिफाइस होगा। प्रीमियम अगर कम मिलता है दोस्तों तो इतनी दिक्कत नहीं होती है, पर अगर एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस बढ़ जाता है तो सीधे प्रॉफिट कम होते हैं। इससे मेरे प्रॉफिट भी कम नहीं हो रहे क्योंकि मेरा एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस नौ लाख का बुक होगा, पर एम्प्लॉय को दस लाख का मैं कंपनसेशन पहुंचा रहा हूं। तो वैसा ही है जैसा अपन concessional interest rate loan employee को देते थे तो क्या करते थे, अपन मानते थे नहीं जितना कंसेशन अपन ने दिया है वो एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस में डेबिट होगा, और उधर अपन इंटरेस्ट इनकम को नोशनल इनकम बुक करते थे। सेम यहाँ पे भी हम नोशनल सिक्योरिटी प्रीमियम को प्रीमियम बुक करेंगे और एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस बुक करेंगे। लेकिन इस पूरे लॉजिक पे इंड एएस का एक ही फंडामेंटल लॉजिक है और वो ये है कि आपको ग्रांट डेट पे देखना है कि आपने जो ऑप्शन दिया उसकी फेयर वैल्यू क्या है, उसके बाद शेयर की प्राइस गिरे या बढ़े इससे हमें कोई लेना देना नहीं है, वो एम्प्लॉय का स्पेकुलेटिव गेन लॉस है। That is a market change, you don't have to consider. So irrespective of what is the change in the fair market value of the share later on, कुछ भी हो जाए price, we will say sorry we are not bothered, हम हमारा खर्चा उतना ही बुक करेंगे। तो लेट्स से फॉर एग्जांपल यहाँ पे आपको कहा गया है कि 55 हो गया आखिरी में प्राइस, तो हम बोलेंगे we are least bothered with this. तो आपने तीस रुपए की फेयर वैल्यू थी, तीन साल में ten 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 expense book किया, आपका total share based payment reserve thirty का इकट्ठा हो गया। आखिरी में एम्प्लॉय जब एक्सरसाइज करेगा तो bank account debit, share based payment reserve debit to share capital to security premium. Such a simple thing.
तो अल्टीमेटली आपने खर्चा कितना बुक किया? हर साल आपका खर्चा था fair value into one upon vesting period. पर एक चीज समझो, क्या जरूरी है एम्प्लॉय को एक ही ऑप्शन दिया हो आपने? कई सारे ऑप्शन हो सकते हैं। हाँ सर, हो तो सकते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ, अगर सही मायने में मुझे कैलकुलेशन देखना है तो वो होगा fair value per option into number of option per employee. क्या जरूरी है आपने एक ही एम्प्लॉय को दिया हो या कई सारे एम्प्लॉयज को दिया जा सकता है? हाँ सर, वो तो बहुत सारे एम्प्लॉय रखते हैं, तो इनटू नंबर ऑफ एम्प्लॉयज होगा। और फिर क्या करेंगे, वेस्टिंग पीरियड जो टोटल है तो वन अपॉन वेस्टिंग पीरियड कर देंगे। अब अगला सवाल होता है कि इसमें क्या-क्या चीजें चेंज हो सकती है। तीन हजार बोल के आर्टिकल को भी <laughs> इंट कर रहे हैं। चलिए आइए, हमारी कंपनी में दोस्तों आज सौ सीए फ्रेशर्स ज्वाइन किए। सीए बन गए आप, जॉब ढूंढी आपने लाइफ में। अब आपको सीए बनने के बाद सिर्फ दो ही नौकरी करना है, एक किसी कंपनी की और एक उसकी। Immediately after your CA you will do the company's naukri and then you will do a permanent lifetime job. I'm talking about boys. Girls को एक करना है और एक कराना है। तो आपने एक कंपनी ज्वाइन करी और उस कंपनी में सौ सीए को इकट्ठा एक साथ ज्वाइन कराया गया और कहा कि अगर आप तीन साल रुकेंगे तो तीन साल बाद आप सभी को एक एक शेयर ऑप्शन के फॉर्म में दिए जाएंगे। And they were all very excited. पहले साल में तो किसी सीए को समझ ही नहीं आया क्या काम है, क्या हो रहा है, सबको बढ़िया बढ़िया लग रहा था सब कुछ, तो कोई छोड़ के नहीं गया। लेकिन हमारा पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड ये कहता है कि ऑन एन एवरेज अगर हम देखें तो in a three year span if we see, तो हमें लगता है ऑन एन एवरेज फाइव परसेंट एम्प्लॉय हर साल रिटायर हो जाते हैं या पांच एम्प्लॉय छोड़ जाते हैं, या यूं समझ लो आप, तो मैं आपको बोलता हूं कि मुझे लगता है कि तीन साल पूरा करने वाले एट्टी फाइव एम्प्लॉयज होंगे। हालांकि पहले साल एक भी छोड़ के नहीं गया, पर मुझे लग रहा है अगले साल पांच, अगले साल दस छोड़ के जाएंगे, ऐसी मुझे उम्मीद है। तो इस पर्टिकुलर केस में आप ये बताइए, सागर भाई कह रहे दिल की बात कह दी आपने। अब ये बताइए आप दोस्तों, ऐसी सिचुएशन में खर्चा मैं कितना बुक करूंगा? तो expense at year one end to be based on how many employees, if hundred employees entitled to the scheme have are staying with the company at year one end, but 85 are expected to complete the 3 years vesting period, as in 15 छोड़ के जाने की उम्मीद है। तो आप कितने एम्प्लॉय पे खर्चा बुक करोगे, 100 पे या 85 पे? This is my simple question to you. ये कैलकुलेट कौन करता है कितने साल रहेंगे नहीं रहेंगे? This is all based on estimates, so you will have to use estimates. Accounting is a science और एन आर्ट, बोथ। क्यों आर्ट है? क्योंकि यहाँ पे हर जगह ऐसा नहीं होगा दोस्तों कि दो ढक्कन हाइड्रोजन में अगर एक ढक्कन ऑक्सीजन मिलाएंगे तो पानी ही बनेगा। सर क्या बोल रहे हो? I mean one plus one is equal to two, that does not always happens in accounting because debit is equal to credit, but then when we talk about measurement तो हो सकता है कि भैया मेजरमेंट में आपको कई जगह एस्टिमेट्स लेना पड़े, तो दिस इज एन एस्टिमेट। तो ये तो चेंज भी हो सकता है, ऑफ कोर्स हो सकता है। So now my question here is कि अब आप बताइए क्या करें, मैं खर्चा कितने पे बुक करूंगा? वेरी गुड, शाबाश। एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस का स्टैंडर्ड एक तो इंड एएस उन्नीस बी और वन जीरो टू बी याद रख लीजिए कि ये दोनों वो स्टैंडर्ड है जो कहते हैं कि आपको जो टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉय है उस पर नहीं, जो एक्सपेक्टेड टू कंप्लीट है उस पर बुक करना है। रीजन क्या है? हो सकता है कुछ बच्चे कहे कि नहीं सर ऑब्लिगेशन तो हमारा आज की तारीख में पूरे सौ एम्प्लॉय पे है तो पूरे सौ पे बुक करो, बट ये इंड एएस उस लॉजिक पे नहीं चलता है। ये मैक्सिमम पॉसिबल ऑब्लिगेशन खर्चा बुक नहीं करवाता है, ये जो आपको एक्सपेक्टेड ऑब्लिगेशन है उसका ही खर्चा बुक करवाएगा। इसका रीजन ये है कि ये तय बात है दोस्तों कि कई ईसॉप की स्कीम दस दस साल पाँच पाँच साल की होती है, और आप ये कह लो कि यार आज जितने एम्प्लॉय है पूरे उस समय तक कंटिन्यू करेंगे, बहुत ही रेयर पॉसिबिलिटी है। ऐसा मे बी आपका गवर्नमेंट एंटिटीज या कुछ रेयर एंटिटीज में हो सकता है, बट यूजुअली लेबर टर्नओवर होगा। तो इसके लिए ये कहा गया है कि आपको ये नहीं देखना है कि आज कितने एम्प्लॉय है, आपको ये देखना है कि कितने एम्प्लॉय आपको लगता है कि वेस्टिंग पीरियड कंप्लीट करेंगे। तो इसका मतलब हमें नंबर ऑफ एम्प्लॉइज जो कंसिडर करने हैं वो expected to remain till the end of vesting period देखने हैं। तो सर ये तो एस्टिमेट हो गया, हो सकता है पहले साल कुछ और और दूसरे साल कुछ और हो, तो यहाँ पे रेट्रोएक्टिवली एडजस्ट किया जाएगा। इसका मतलब क्या है, सिंपल सा एग्जाम्पल लेता हूँ। सपोज फॉर एग्जाम्पल पहले साल के एंड में मेरे टोटल एम्प्लॉइज जिनको मैंने ईसॉप दिया था, सुनना मेरी बात ध्यान से, टोटल एम्प्लॉय जिनको ईसॉप ऑफर किया था वो सिर्फ तीन एम्प्लॉय थे। तो मैंने फर्स्ट ईयर में तीन एम्प्लॉय पे खर्चा बुक कर लिया। कितने का खर्चा था एक ईसॉप पे? Let's say for example I was giving a benefit of hundred rupees, तो एक शेयर था उसकी फेयर वैल्यू जो मैं दे रहा हूँ ईसॉप की वो सौ रुपये थी। तो कितना खर्चा था तीन एम्प्लॉय का? तीन साल का तीन सौ रुपया। तीन एम्प्लॉय तीन साल तीन सौ रुपये। पहले साल के अंदर मुझे लग रहा है तीनों कंप्लीट करेंगे तो मैंने सौ रुपये का एक्सपेंस बुक कर दिया। सेकेंड ईयर में एक एम्प्लॉय छोड़ के चले गया और अब मुझे लग रहा है कि दो बचे हैं और दो ही पूरा कंप्लीट करेंगे। तब मेरे पास दो लॉजिक है। पहला लॉजिक, अगर मैं सोचता शुरू से कि दो ही एम्प्लॉय बचते तो मैं कितना खर्चा बुक कर चुका होता। तो अगर दो ही एम्प्लॉय थे तो दो सौ का खर्चा होता, दो साल पूरे हो चुके हैं तो टू बाय थ्री करूंगा तो one sixty, sorry two hundred into two by three अगर करेंगे तो मेरा वन थर्टी थ्री का खर्चा बुक होगा। सौ बुक कर चुका हूँ, थर्टी थ्री और बुक कर देता हूँ इस साल। पिछले साल जो बुक कर दिया वो ठीक है, चेंज करने की जरूरत नहीं है। इसे बोलते हैं रेट्रोएक्टिव।
और यही सही आंसर है। एक होता प्रोस्पेक्टिव, जिसमें हम बोलते हैं कि चलो लास्ट ईयर हमने 100 बुक कर दिया, ओके, कितने एम्प्लॉई हैं अब? 2, टोटल खर्चा कितना है इनका? 200, कितना बुक कर चुका हूं? 100, कितना बचा? 100। 100 को रिमेनिंग 2 इयर्स में 50-50 करके बुक करते थे, इसे बोलते हैं प्रोस्पेक्टिव। या फिर मैं बोलता कि मैंने पिछले साल 3 एम्प्लॉई सोच के 300 का खर्चा मान के 100 बुक कर दिया, पर अब एक एम्प्लॉय छोड़ गया है तो अब 2 ही बचे, तो अगर मैं 2 एम्प्लॉय सोच के ही प्रीवियस ईयर में खर्चा बुक करता तो मेरा प्रीवियस ईयर का खर्चा कितना होता? 200 इंटू वन बाई थ्री, एट्टी थ्री। मैंने कितना बुक कर दिया? 100। कितना ज्यादा बुक कर दिया? Let's say for example, sorry, 200 into one by three, sixty seven, sixty seven book करना था, मैंने कितना बुक कर दिया? 100। कितना ज्यादा बुक कर दिया? 33। तो मैं प्रीवियस ईयर के फिगर्स को रीस्टेट करके एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस को चेंज करूं, 33 से कम करूं और प्रॉफिट बढ़ा दूं, इसे बोलते हैं रेट्रोस्पेक्टिव विथ रीस्टेटमेंट। ये नहीं होगा। कौन सा होगा? रेट्रोस्पेक्टिव विदाउट रीस्टेटमेंट, जिसे आप रेट्रोएक्टिव कह सकते हो, यानी कि आपको सिंपली हमेशा इस पर्टिकुलर पर्टिकुलर केस में एग्जाम में क्या करना है, आपको हर बार ईयर एंड पे निकालना है कि आज आपको क्या लग रहा है आपका कितना खर्चा है इंटू कितना वेस्टिंग पीरियड कंप्लीट हो गया है अपॉन टोटल कितना पीरियड था। इससे आपको अभी तक का टोटल खर्चा पता पड़ेगा, जितना आप बुक कर चुके हो वो माइनस कर दो तो इसका करंट ईयर आ जाएगा। एक क्वेश्चन से अपन देख लेंगे इसको, बट आप ये कह सकते हो कि यहाँ पे जो अप्रोच हम फॉलो करते हैं उसमें हम न्यूमरेटर में completed vesting period upon total vesting period लेंगे, तो इससे इस साल का खर्चा नहीं आएगा, अभी तक का आएगा, और इससे अपन माइनस कर देंगे पिछले साल तक हमने कितना बुक कर लिया है। इसका मतलब यहाँ पे ओपनिंग क्लोजिंग अप्रोच लगती है, closing required minus opening available will be for the year expense. चलिए, किसी ने कहा है सर कि क्या इसमें मैनिपुलेशन पॉसिबल नहीं है, एज इन क्या एस्टिमेशन हम कम ज्यादा हमारे हिसाब से नहीं ले सकते? ले लो, ऑडिटर चेक करेगा, ऑडिटर क्या करेगा फिर हो सकता है इसके कोई एक्सपर्ट की मदद ले, कोई एक्चुरियल वैल्यूएशन कराए, सेटिस्फाई हो गया तो ठीक है, नहीं हुआ तो रिपोर्ट क्वालिफाई कर देगा। उसके लिए बहुत डिफिकल्ट हुआ है तो वो की ऑडिट मैटर में डाल देगा, अगर अमाउंट बहुत सिग्निफिकेंट है और उसे लगता है कि इसे रिपोर्ट करना जरूरी है, because accounting is an estimate not an art. <laughs> It's a, it involves an estimate, it is not just purely a science. क्षमा करें। तो इसका मतलब मेरे नंबर ऑफ एम्प्लॉय क्या फिक्स रहेंगे बेटा या चेंज हो सकते हैं? यस सर, समझ में आ गया, चेंज हो सकते हैं। डेल्टा मतलब चेंज हो सकते हैं। तो आप बताइए इस फॉर्मूले में क्या-क्या फैक्टर्स है जो टोटल अपने को चाहिए? तो सही मायने में चार फैक्टर है सर। एक तो कितने ऑप्शन एम्प्लॉय को अपन ने दिया उसकी फेयर वैल्यू क्या है, कितने एम्प्लॉय एक्सपेक्ट करते हैं हम कि पूरा करेंगे वेस्टिंग पीरियड, और वेस्टिंग पीरियड कितना है। इसमें चेंज क्या हो सकता है? एक बात तो पक्की हो गई, चेंज हो सकती है, that is number of employee are expected to complete the vesting period. ये तो चेंज होगा ही होगा, पर इस मतलब आई मीन हो ही सकता है, मोस्ट कॉमन है। बट अगला सवाल, क्या नंबर ऑफ ऑप्शन भी चेंज हो सकते हैं? नंबर ऑफ ऑप्शन तब चेंज होंगे जब स्कीम ऐसी है। सपोज आपको जो स्कीम दी है उसके अंदर कह रहे हैं कि एम्प्लॉय सुनो, तीन साल काम करोगे तो तुमको ईसॉप देंगे। कितने देंगे पता है? अगर शेयर की प्राइस सौ पार कर गई तो दो सौ ऑप्शन देंगे, नहीं तो सौ ही देंगे। इसका मतलब यहाँ पे नंबर ऑफ ऑप्शंस भी आपके चेंज हो सकते हैं। तो सर ऐसे तो ये भी हो सकता है कि मैंने एम्प्लॉय को कहा एम्प्लॉय तुम हमारी कंपनी में तब तक काम करना जब तक शेयर की प्राइस सौ के ऊपर ना चले जाए, तब तुम्हें सौ ईसॉप देंगे। तो यहाँ तो फिर estimate of vesting period change होते रहेगा। पहले मुझे लग रहा था पाँच साल में सौ पार होगी, अब लग रहा है चार में होगी, फिर लग रहा है छह में हो रही है। बहुत बढ़िया। यानी दोस्तों depending on the scheme everything can change. Fair value पर ऑप्शन चेंज हो सकती है, नंबर ऑफ ऑप्शंस पर एम्प्लॉय चेंज हो सकते हैं, वेस्टिंग पीरियड चेंज हो सकता है। सर फेयर वैल्यू कैसे चेंज होएगी? क्योंकि आपने तो कहा था कि शेयर की मार्केट प्राइस ग्रांट डेट पे अपने को देखना है, बाद में शेयर की प्राइस ऊपर नीचे होती है तो वो एम्प्लॉय का गेन लॉस है, तो वो कैसे चेंज होगा? ये चेंज होने का कारण होगा एक्सरसाइज प्राइस। मैंने एम्प्लॉय को कहा कि देख मैं तुझे चालीस रुपए का शेयर दस रुपए में दे रहा हूं, है ना, अगर तू तीन साल काम करेगा। मैंने कंडीशन डाल दी कि तीन साल तू काम कर और तुझे दस रुपए में एक शेयर दूंगा चालीस रुपए का, प्रोवाइडेड तीनों साल में एक भी साल कंपनी लॉस में ना जाए। अगर एक भी साल कंपनी लॉस में चली गई तो फिर तुझे ये दस रुपए का शेयर दस की बजाय फिफ्टीन रुपीज पर मिलेगा। तब आप बताइए अगर आपकी एक्सरसाइज प्राइस चेंज होगी तो इससे फेयर मार्केट वैल्यू तो जो चेंज हो रही है वो कंसिडर नहीं करेंगे, पर फेयर वैल्यू ऑफ ऑप्शन तो चेंज हो जाएगी ना, एक तरह से पांच रुपए कम हो सकता है। तो इसका मतलब क्या है, depending on the nature of scheme everything can change. और कुछ भी चेंज होगा तो उसका एडजस्टमेंट कैसे करेंगे, क्यूमुलेटिव अमाउंट कितना बुक होना था कितना कर दिया है, डिफरेंस फॉर द ईयर है, समझने के लिए उसे अपन रेट्रो एक्टिव कहते हैं। तो सर आप ये जो कह रहे हो इसके अनुसार अब आप कह रहे हो कि कई सारी एम्प्लॉय के ऊपर कंडीशंस डाली जा सकती है एक ईसॉप स्कीम के अंतर्गत, तो इन कंडीशंस में हमें कैसे इन्हें ट्रीट करना है इसके ऊपर थोड़ा सा ज्ञान दीजिए, ये ज्ञान लीजिए। स्टैंडर्ड कहता है कि primarily conditions can be divided into service and performance. Service condition यानी इतने साल तक काम करना है, परफॉर्मेंस कंडीशन यानी ऐसा हुआ तो ईसॉप मिलेगा। परफॉर्मेंस कंडीशन हो सकता है कि एम्प्लॉय या कंपनी के परफॉर्मेंस के ऊपर बेस्ड हो या मार्केट यानी थर्ड पार्टी या एक्सटर्नल कंडीशंस के ऊपर बेस्ड हो। तो परफॉर्मेंस कंडीशन दो तरह की हो सकती है, मार्केट और नॉन मार्केट। तो इफेक्टिवली टोटल तीन तरह की वेस्टिंग कंडीशंस हो सकती है। Number one service conditions, number two non market performance conditions and number three market performance conditions. Example of service condition, employee तीन साल तक काम करो तो ईसॉप मिलेंगे, सर्विस कंडीशन। आपको सोचना है कितने एम्प्लॉय तीन साल तक काम करेंगे, कितने छोड़ के चले जाएंगे उससे पहले, ये एस्टिमेट है। सर्विस कंडीशन के अगर एस्टिमेट चेंज होंगे तो उसके कारण आपका प्रोविजन या शेयर बेस्ड पेमेंट का रिजर्व का जो रिजर्व बनेगा वो रिजर्व भी चेंज होगा।
Next, performance condition non market, यानी कि ये कंपनी एम्प्लॉय के परफॉर्मेंस पे बेस्ड है। उदाहरण, profits of the company, company के प्रॉफिट एक करोड़ पार होंगे तो तुझे ईसॉप मिलेंगे, कंपनी का प्रोडक्शन पांच करोड़ यूनिट से ज्यादा का होगा तो तुझे ईसॉप मिलेंगे। ये कंपनी के परफॉर्मेंस पे बेस्ड है, ना कि मार्केट के, तो इसे बोलते हैं नॉन मार्केट परफॉर्मेंस कंडीशन। इसका भी आपको हर ईयर एंड पे रीएस्टिमेशन करते रहना है और सोचते रहना है, क्या लग रहा है तुम्हें, क्या लग रहा है तुम्हें, क्या लग रहा है तुम्हें, क्या तुम्हें लग रहा है कि ये वेस्ट होगा, नहीं होगा, कितने साल में होगा, करते रहना है। लेकिन अगर आपने कोई मार्केट कंडीशन डाली है, जैसे कि आपने एम्प्लॉय को कहा है जब शेयर की प्राइस सौ रुपए पार होगी तब तुझे मैं ईसॉप दूंगा, तो इंड एएस कहता है कि ये वाली कंडीशन आप ग्रांट डेट पे एक बार अज्यूम कर लो, क्या लगता है क्या होने वाली है, और उसके बाद आप इसे रिकंसिडर नहीं करोगे, क्योंकि इसके जो चेंजेस हुए हैं उससे जो ईसॉप में फायदा नुकसान है वो एम्प्लॉय का स्पेकुलेटिव गेन लॉस है, कंपनी उसे खर्चा बुक नहीं करेगी। सेम उस लॉजिक से जिस लॉजिक से अपन शेयर की मार्केट प्राइस के चेंजेस को इग्नोर करते हैं। So all in all, what we are discussing is a simple fact that, uh, you'll have to study the question and see what conditions are there. Usually you'll find service, there could be performance vesting, sorry, there could be vesting condition which are non-market performance conditions or market performance conditions. Every year end you will have to keep on re-estimating if it is any non-market performance condition, but only at the grant date you will estimate what is the possibility of a market performance condition to happen or not happen. और फिर वो जो आपने सोचा है बस उसके बेसिस पे आप खर्चा बुक करते जाओगे, इररिस्पेक्टिव ऑफ एक्चुअल में क्या हुआ है। क्यों? क्योंकि मार्केट रेट चेंजेस जो होते हैं उसका कंपनी के एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस पे फर्क नहीं पड़ना चाहिए। इस लॉजिक पे पूरा इंड एएस चलता है। I am sure अब आपको लग रहा होगा एक आध क्वेश्चन हो जाए तो बात बन जाए। Don't worry about it, will come to it. पहले जो मैं बोल रहा हूँ उसको दिमाग में स्टोर करने की कोशिश करिए। ध्यान रखना कुछ नॉन वेस्टिंग कंडीशंस भी हो सकती हैं, जैसे कि lock in period after the ESOPs have become vested. तो नॉन वेस्टिंग कंडीशंस अगर किसी प्रकार की है तो उसका इंपैक्ट ऑटोमेटिकली फेयर वैल्यू पे आ जाएगा on the great grant date. तो आपने बोला है कि भैया एम्प्लॉय तुझे तीन साल रुकेगा तो ईसॉप देंगे और तीन साल का उसका लॉक इन है, तो ऑब्वियस सी बात है कि उस ईसॉप की फेयर वैल्यू कम हो जाएगी। हमने बोला कोई लॉक इन नहीं है तो फेयर वैल्यू उसकी पूरी रहेगी, तो उसका इंपैक्ट आप दे चुके हो, इसको आपको आगे ऑब्वियस सी बात है रिकंसिडर करने की जरूरत नहीं है। कुछ एग्जाम्पल से पहले आप मार्केट और नॉन मार्केट कंडीशंस क्या होती है ये समझ लीजिए। मैंने कहा है कि आपको नंबर ऑफ ऑप्शंस जो देंगे वो वेरी करेंगे कितना प्रोडक्शन आपने अचीव किया उसके बेसिस पे। तो ये परफॉर्मेंस नॉन मार्केट कंडीशन है, इसका मतलब इसको पीरियोडिकली रीमेजर करते रहना पड़ेगा।
मैंने कहा है आपकी एक्सरसाइज प्राइस वेरी करेगी बेस्ड ऑन सेल्स वॉल्यूम, तो ये भी कंपनी के परफॉर्मेंस के ऊपर बेस्ड है, तो ये नॉन मार्केट है, तो आपको रीमेजर करते रहना पड़ेगा। यहाँ पे क्या रीमेजर होगा, क्योंकि एक्सरसाइज प्राइस चेंज होगी तो फेयर वैल्यू रीमेजर होगी, तो फेयर वैल्यू रीमेजर होगी। अब दो मिनट के लिए आप समझो फेयर वैल्यू इंट्रिंसिक वैल्यू है, तो मैं जो एक क्वेश्चन पूछ रहा हूँ उसका ध्यान से जवाब देना। लेट्स सी कितनों को अभी तक जो मैंने बोला है उसकी टर्म समझ में भी आई है। Assuming intrinsic value is equal to fair value, और मैंने एम्प्लॉय को क्या किया था, option given of fair market, option given on let's say one four twenty, where fair market value FMV किसकी होती है, शेयर की, was let's say 50 and exercise price would be 10 if production is more than 1 lakh unit in 3 years, else it will be rupees 15. तो 10 रुपए होगी अगर प्रोडक्शन 3 साल में 1 लाख यूनिट से ज़्यादा होता है, नहीं तो फिर 15 रुपए हो जाएगी। ठीक है। At year beginning it was expected production will be greater than 1 lakh units, but year end it is now unlikely that production targets will be met. अब लग नहीं रहा है प्रोडक्शन का टारगेट मीट होगा। Year end fair market value of share, साल के अंत में शेयर की fair market value was let's say 60 rupees. तो आप fair value of option at year end क्या लेंगे? इंट्रिंसिक वैल्यू फेयर वैल्यू है, तो पहली पॉसिबिलिटी हो सकती है कि एक चार बीस को फेयर मार्केट वैल्यू 50 थी और एक्सरसाइज प्राइस 10 थी, तो हमने बोल दिया भैया 40 है, 40 ही रही। हमने बोला 50 थी, पर शुरू में हमें लग रहा था कि प्रोडक्शन हमारा क्रॉस हो जाएगा तो 10 थी, पर अब बाद में लग रहा है कि प्रोडक्शन क्रॉस नहीं होगा, तो फर्स्ट ईयर एंड में हमें लग रहा है कि भैया एक्सरसाइज प्राइस 15 हो जाएगी, तो ये 35 है। तीसरा हम बोले कि नहीं, ईयर एंड पे मार्केट वैल्यू 60 हो गई है और अब एक्सरसाइज प्राइस 15 हो रही है, तो इस लॉजिक से 45 होना चाहिए। अब आप मुझे इस पर्टिकुलर केस में बताइए कि व्हाट डू यू थिंक, आपके हिसाब से क्या होना चाहिए answer. Let me put a star here.
तो अगर फेयर वैल्यू इंट्रिंसिक वैल्यू है, ऑप्शन एक चार बीस को दिया था, मार्केट वैल्यू पचास थी, एक्सरसाइज प्राइस दस थी। इंट्रिंसिक वैल्यू आज की तारीख में कितनी आ रही है? चालीस, तो यही फेयर वैल्यू मान लो। प्रोवाइडेड चालीस कब आ रही है? जब आपको लग रहा है प्रोडक्शन एक लाख यूनिट से ज्यादा होगा तीन सालों में। पहले साल आपका production let's say for example अब दस हजार ही हुआ, तो आपको लग रहा है तीन साल में भी एक लाख टोटल तो क्रॉस कर नहीं पाएंगे, तो ईयर एंड पे अब आपको लग रहा है कि यार पंद्रह रुपए पे एक्सरसाइज करना पड़ेगा। तो अब आपके पास पहला ऑप्शन ये है कि आप तो ग्रांट डेट पे देखो कि भैया चालीस रुपए इंट्रिंसिक वैल्यू ही फेयर वैल्यू बोली है तो चालीस मान लो और आगे इग्नोर कर दो। दूसरा आप बोलो नहीं नहीं इग्नोर नहीं कर सकते, क्यों? क्योंकि ये अपने आप में एक परफॉर्मेंस नॉन मार्केट कंडीशन है, तो कंसिडर करना। और ईयर एंड पे आपकी अब लग रहा है कि प्रोडक्शन टारगेट अचीव नहीं होंगे तो आपकी एक्सरसाइज प्राइस फिफ्टीन हो जाएगी। तो शेयर की मार्केट वैल्यू ग्रांट डेट की पचास थी और आज एक्सरसाइज प्राइस फिफ्टीन है तो थर्टी फाइव अपने को वैल्यू मानना है। पर अगर अपन आज की ले रहे हैं तो फिर आज की फेयर मार्केट वैल्यू लेते हैं, तो आज की फेयर मार्केट वैल्यू सिक्सटीन है और एक्सरसाइज प्राइस फिफ्टीन है, तो इसका मतलब फोर्टी फाइव का मेरा एक्सपेंस होगा। ऑब्वियसली बात है, एक्सपेंस मैं वेस्टिंग पीरियड में बुक करूंगा अज्यूमिंग तीन साल है, वो नहीं पूछ रहा हूँ मैं, मैं आपसे सिर्फ इतना सा पूछ रहा हूँ कि इस केस में आप फर्स्ट ईयर एंड पे फेयर वैल्यू ऑप्शन की कितनी मानोगे। So the answer here is going to be thirty five. शाबाश। इसका मतलब आपको हमेशा फेयर मार्केट वैल्यू कब की देखनी है? ग्रांट डेट की। और री एस्टिमेट अगर कोई भी चीज मार्केट कंडीशंस के अलावा हो रही है तो उसे आपको कंसिडर करना है, but with reference to the original fair market value. तो यहाँ पे जो फेयर वैल्यू चेंज हो रही है आपकी, जब एक्सरसाइज प्राइस सेल्स वॉल्यूम के आधार पे चेंज हो रही है, तो ये changes is due to change in estimate of exercise price ignoring any changes in fair market value of the share. Next, vesting period is dependent on profit target achieve. तो जिस साल कंपनी के क्यूमुलेटिव प्रॉफिट एक करोड़ पार हो जाएंगे, आपके ऑप्शन वेस्ट हो जाएंगे। तो इसका मतलब आपकी वेस्टिंग कंडीशन कंपनी के परफॉर्मेंस के ऊपर बेस्ड है, तो it's a performance non market condition. यहाँ पे वेस्टिंग पीरियड आपको रीमेजर करते रहना पड़ेगा एवरी ईयर इनकी, क्या लग रहा है कब प्रॉफिट टारगेट अचीव होंगे उसके हिसाब से। शेयर जब एक प्राइस पर आ जाएगा तो आपका वेस्टिंग पीरियड कंप्लीट होगा। तो जैसे ही शेयर सौ रुपए क्रॉस करेगा आपके शेयर वेस्ट हो जाएंगे। तो ये मार्केट कंडीशन है। आप बोल सकते हो कि सर शेयर में मार्केट की प्राइस भी हमने कंपनी के परफॉर्मेंस पे ही डिपेंडेंट है ना, वो उसका एक फैक्टर है, पर उसके बहुत सारे दूसरे फैक्टर्स है। उस लॉजिक से हम ये नहीं कहेंगे कि हमारी कंपनी के ऊपर है, उसके हाथ में। तो कंपनी के शेयर की प्राइस मार्केट कंडीशन मानी जाती है। तो इस केस में आप डे वन पे आप ये सोच लो क्या लग रहा है आपको कितने साल में वो टारगेट सौ रुपये शेयर पार होने का अचीव हो जाएगा। आपको लग रहा है पांच साल में पूरा हो जाएगा, आप पांच साल वेस्टिंग पीरियड मान लो, इररिस्पेक्टिव बाद में आपका वेस्टिंग पीरियड क्या होता है। तो vesting period will be estimated based on the expectation of when target price will be achieved, खत्म। और इसके बाद इसमें कोई रीएस्टिमेशन नहीं होगा। इसका एक एक्सेलरेशन का एक्सेप्शन होता है which we will discuss a little later. Exercise price is dependent on inflation rate. Inflation rate अपने आप में एक मार्केट कंडीशन है, तो आप fair value on the grant date निकाल लीजिए क्या है, और बाद में आपको उसमें कोई रीएस्टिमेशन करने की जरूरत नहीं है, इग्नोर करने का है। फॉर द सिंपल रीजन कि हमें अब उससे कोई लेना देना नहीं है, ये मार्केट कंडीशन के ऊपर बेस्ड है।
तो ये लॉजिक से अब आपको ये समझना है दोस्तों कि आपके ऊपर कौन सी कंडीशंस है। टोटल तीन होगी। एक सर्विस जो नॉर्मली क्या बोलेंगे, एम्प्लॉय को इस साल तक रुकना है। हो सकता है फिर सर्विस कंडीशन ही एकमात्र कंडीशन हो क्वेश्चन में, और कई बार ऐसा भी हो सकता है कि दूसरी भी कुछ कंडीशन हो, दूसरी में हो सकता है परफॉर्मेंस कंडीशन हो which are based on market, performance which are not based on market, दोनों भी हो सकते हैं। तो अब इससे मैंने आपको क्या क्या बता दिया है with all this particular logic. Now you know what are the terms in this particular standard which will be relating to share based payment, number one. Number two, now you know कि क्या क्या अलग अलग कंडीशंस हो सकती है ऑप्शन वेस्ट होने की। Number three, now you also know कि इनमें से किसके चेंजेस कंसिडर करने हैं और किसके इग्नोर करने हैं। अब क्वेश्चंस पे आने से पहले एक छोटा सा मैं आपको एम्प्लॉय के कैलकुलेशन से रिलेटेड एक कॉन्सेप्ट बताता हूं। अच्छा, उससे पहले ये भी एक चीज अच्छे से फिट कर लो दिमाग में दोस्तों। अगर आपके शेयर बेस्ड पेमेंट के जो वेस्टिंग पीरियड आपने माने थे उस दौरान आपके एस्टिमेट चेंज होते हैं तो उससे खर्चा कम ज्यादा बुक होता है, वो सब पीआरएल से होगा। पर अगर आपका एक बार शेयर वेस्ट हो गया, उसके बाद अगर एम्प्लॉय ने उसे एक्सरसाइज नहीं किया, यानी वो लैप्स हो गया, ऐसा कब हो सकता है? जब शेयर की मार्केट प्राइस बहुत गिर गई हो कि एम्प्लॉय को फायदा ही नहीं एक्सरसाइज करके। पचास का शेयर दस में दिया था, पाँच साल बाद देने वाले थे, पाँच साल बाद शेयर की प्राइस ही चार रुपये हो गई है, तो एम्प्लॉय थोड़े ना दस में खरीदेगा, तो उसने लैप्स करवा दिए। तो ध्यान रखना, वेस्टिंग के बाद में अगर ऑप्शन एक्सरसाइज नहीं होते, लैप्स होते हैं, तो फिर आपने जितना शेयर बेस्ड पेमेंट रिजर्व इकट्ठा किया था वो सब आप ट्रांसफर रिजर्व्स में करोगे, ना कि पीआरएल। तो जनरल रूल है, वेस्टिंग से पहले के रीमेजरमेंट पीआरएल से एडजस्ट होंगे, वेस्टिंग होने के बाद के अगर कोई लैप्स होने के कोई रीजंस आते हैं तो उस केस में उसको आपको रिजर्व से सेट ऑफ करना पड़ेगा, ना कि पीआरएल से। चलिए अभी क्वेश्चन पे आए उससे पहले आपको एक छोटा सा कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा, नंबर ऑफ एम्प्लॉइज का कैलकुलेशन कैसे होता है। तो देखिए, अभी अपन पूरे ब्रह्मास्त्र की बात करूँ तो अपन किसका डिस्कशन कर रहे हैं, तो हम शेयर बेस्ड पेमेंट में एम्प्लॉय शेयर बेस्ड पेमेंट में इक्विटी सेटल स्कीम पढ़ रहे हैं। यहाँ पे expenses based on fair value of the share based payment plan. ये अपन ने एक एग्जाम्पल लिया है जिसमें हमारी टर्म है ग्रांट डेट, जिस दिन हमने एम्प्लॉय को एंटाइटलमेंट दिया है ऑप्शंस का, वेस्टिंग डेट जिस दिन वो एंटाइटल होगा एक्सरसाइज करने के लिए, एक्सरसाइज पीरियड वेस्टिंग डेट के बाद कितने समय के अंदर वो एक्सरसाइज कर सकता है, ग्रांट डेट से वेस्टिंग डेट के बीच का समय वेस्टिंग पीरियड। ये सब अपन ने देखा, वेस्टिंग कंडीशंस हमने देखी, कब कब रिवाइज की जा सकती है। EIG is equity instruments granted.
मेरे केस में अभी तक मैं इसको क्या बोल रहा था, ऑप्शंस। फेयर वैल्यू ऑप्शन की कब रिवाइज होगी नहीं होगी वो सब है। जर्नल एंट्रीज आपको क्या करना है मैंने ब्रीफ में बताई दी, आपको डिटेल में दी गई है। वेस्टिंग के पहले बाद में होगा तो क्या होगा। अब calculation of number of employ का एक क्वेश्चन कराता हूं आपको मैं, ध्यान से सुनना। ये एक ऐसी चीज है दोस्तों जिसमें आप यूं समझ लीजिए कि हाथी निकल गया पूंछ रह गई वाली बात है। सारे क्वेश्चन के कॉन्सेप्ट आपको एकदम बढ़िया आ गए और आपने ये चीज ध्यान से नहीं सुनी तो इसके कारण आपका नंबर ऑफ एम्प्लॉय का एस्टिमेशन गलत और वो गलत तो सब गलत। इसके लिए what I do is, uh, एक आपको सैंपल क्वेश्चन प्रैक्टिस करवाता हूँ इसका मैं। इससे थोड़ा सा आप रिलेट कर पाओगे कि मैं बोलना क्या चाह रहा हूँ। आइए इस बहाने थोड़ा सा हमारा शेयर बेस्ड पेमेंट कैसे अकाउंटिंग होती है वो भी रवा हो जाएगा, तो आगे थोड़ा सा रिवीजन में आप पटापट रिवाइज कर पाएंगे। <clears throat> It says, uh, at the beginning of year 3 enterprise grants 300 stock option to 1000 employees. तो मुझे चार फैक्टर चाहिए जिसमें से दो मिल गए। The contractual life which is vesting period और एक्सरसाइज पीरियड, जिससे मुझे कोई मतलब नहीं है, खर्चा वेस्टिंग पीरियड में बुक होएगा ना कि एक्सरसाइज पीरियड तक जाएगा, क्योंकि एक्सरसाइज पीरियड एम्प्लॉय के हाथ में, वो छोड़ भी दे कंपनी और काम भी कर ले, हम उसे रोक नहीं सकते। 3 साल वेस्टिंग है और 1 साल एक्सरसाइज है, तो 3 साल ही उसे काम करना है, फिर वो अगले दिन एक्सरसाइज करे या 1 साल उसकी चॉइस है, पर 3 साल तो करना है, तो खर्चा 3 साल का है। तो ये टोटल 6 ईयर ट्रेंड है मेरे लिए। इसमें बोलते हैं वेस्टिंग पीरियड 3 साल है, एक्सरसाइज पीरियड से फेयर वैल्यू चेंज हो गई होगी, बाकी मुझे कोई मतलब नहीं है। एक्सपेक्टेड लाइफ यानी लग रहा है 2 साल में एक्सरसाइज हो जाएंगे आफ्टर वेस्टिंग, तो 5 हो गई, कोई मतलब नहीं है, ये सब ट्रेंड ट्रेंड है, ये दोनों चीज़ें। एक्सरसाइज प्राइस 50 बोली और मार्केट प्राइस भी 50 है, तो अगर इंट्रिंसिक वैल्यू फेयर वैल्यू होती तो 0 होती, तो कोई ईसॉप का खर्चा बुक करने की जरूरत ही नहीं होती। फोरफीचर शब्द का मतलब होता है कि एम्प्लॉय कितने छोड़ के जाने वाले हैं उतने ईसॉप खत्म होते जाएंगे, फोरफीट होते जाएंगे, कैंसिल होते जाएंगे। तो 3% पर एनम क्या है आपका फोरफीचर। अभी यहाँ पे ऐसा दिया गया है दोस्तों कि, अ, <clears throat> एक्सपेक्टेड फोरफीचर 3% पर एनम, यानी हर साल 3% एम्प्लॉय छोड़ के जाने वाले। Fair value of option calculated using option pricing model is 15 per option.
तो इसका मतलब इंट्रिंसिक वैल्यू भले ही जीरो आ रही थी पर फेयर वैल्यू 15 है, तो मुझे वो लेना है। Actual forfeiture during year 1 are 5% and at the year end 1 the enterprise still expects that actual forfeiture would average 3% per year over the 3 year vesting period. अब इस पर्टिकुलर केस के क्वेश्चन में मैं आपसे एक छोटा सा सवाल ये पूछता हूँ कि आप जब अपना खर्चा बुक करेंगे इस केस में तो आप कैसे बुक करोगे, कितना बुक करोगे? तो ऑब्वियसली बात है एक क्वेश्चन अपने को देखना पड़ेगा क्योंकि इसको फिर अपन बेस बना के आगे के पॉइंट्स डिस्कस कर पाएंगे। तो हम जो वर्किंग नोट बनाते हैं सोल्यूशन में वो बनाते कैसा है, उसमें हम लिखेंगे इसमें वेस्टिंग पीरियड 3 है तो 3 साल का टेबल बनेगा। टिप नंबर 1, आपको टोटल 4 फैक्टर्स पता होना चाहिए जिसमें सबसे टिपिकल फैक्टर होगा expected number of employees, fair value of option है, नंबर ऑफ ऑप्शन है, वेस्टिंग पीरियड है, और हमें चाहिए expected number of employees to complete the vesting period, ना कि with the company at year 1 end. Question में फेयर वैल्यू ऑफ ऑप्शन 15 दी गई है और एक्सरसाइज प्राइस चेंज नहीं हो रही है तो ये तीनों साल तक यही रहेगी। नंबर ऑफ ऑप्शन हर एम्प्लॉय को 300 दिए हुए हैं, ये भी फिक्स है, चेंज नहीं हो रहा है। वेस्टिंग पीरियड 3 इयर्स है, ये भी फिक्स है, चेंज नहीं हो रहा है। अब हमें नंबर ऑफ एम्प्लॉइज निकालने हैं, तो कंपनी के टोटल 1000 एम्प्लॉइज हैं। इन 1000 एम्प्लॉइज में से पहले साल के शुरू में लग रहा था 3% पर एनम छोड़ के जाएंगे। इसका मतलब क्या हुआ, ईयर 1 की बिगिनिंग में I was expecting that 1000 में से 3% हर साल छोड़ के जाएंगे तो 97% का 97% का 97% बचेगा। तो 0.97 इंटू 1000, 1 2 3, अगर मैं इसको 3 बार करता हूं तो ये 912.67 आता है। ध्यान रखना इसको राउंडिंग ऑफ नॉर्मल रूल से होगी, यानी इसे आप 913 करोगे। अगर ये 912.4 होता तो 912 कर देते, ऐसा नहीं है हाई डिजिट पे ले जाते। तो I was expecting कि 913 employees will complete the vesting period.
पर ये मेरी उम्मीद थी कब? ईयर वन बिगनिंग में। नॉर्मली आपको क्योंकि एम्प्लॉय बेनिफिट का ये एक्सपेंस आप ईयर वन एंड में बुक करोगे, क्योंकि जिस दिन ईसॉप दिया उस दिन खर्चा नहीं है, खर्चा तीन सालों का है, तो ये तीन सालों में बुक होएगा, तो पहला साल खत्म होने पे खर्चा बुक होगा। तो प्रैक्टिकली स्पीकिंग यहाँ पे आपको निकालने की जरूरत ही नहीं है। Usually this is irrelevant, you don't need to calculate it also, any which ways, ठीक है। अब ईयर एंड में आपको क्वेश्चन में स्पेसिफिकली बोला गया है कि actual forfeiture during year one are five percent. तो इसका मतलब यह हुआ कि एक्चुअल में हमारे टोटल एम्प्लॉइज थे एक हजार, जिसमें से कितने छोड़ गए? फाइव परसेंट, फिफ्टी, तो बचे कितने? नाइन फिफ्टी। ये employees left at year one end है। तो क्या मुझे यहाँ पे employees left at year one end चाहिए या employee expected to complete the vesting period चाहिए? तो सर मुझे तो expected to complete the vesting period चाहिए। तो what are the number of employees that are expected to complete the vesting period? Option number A. Question में कहा गया है entity still expects that actual forfeiture would average 3% per year over the 3 year vesting period. तो एक लॉजिक है कि भाई हमें लग रहा है कि आज पाँच परसेंट छोड़ गए पर हमारा एस्टिमेट चेंज नहीं हुआ है, वो अभी भी तीन परसेंट का ही है। तो मैं बोलूंगा कि भैया नाइन फिफ्टी आज है और इसमें से मुझे लगता है कि तीन तीन परसेंट छोड़ के चले जाएंगे, तो इसका मतलब इसका तीन परसेंट और तीन परसेंट छोड़ के जाएगा, तो इफेक्टिवली मेरे नंबर ऑफ एम्प्लॉई जो बचेंगे वो नाइन फिफ्टी में तीन तीन परसेंट हटा के इतने बचेंगे। तो this is I what I need to calculate, eight ninety four. दूसरा लॉजिक ये है कि भैया जो छोड़ के गए मुझे उससे मतलब नहीं है, मेरे हज़ार एम्प्लॉई थे, मुझे लग रहा है तीन परसेंट हर साल छोड़ के जाएंगे तो मैं उतना ही मानूंगा, और उस लॉजिक से मेरे नौ सौ तेरह एम्प्लॉई मुझे लग रहे थे बचेंगे तो मैं यही लूंगा। मेरा सवाल है कि मैं यहाँ पे नौ सौ तेरह लूँ या फिर मैं एट नाइन्टी फोर लूँ। ये मैं बोल रहा था, ये वो ऐसी चीज़ है जिसमें कोई कंसेप्ट नहीं है, सिर्फ एस्टिमेशन का मैटर है, क्वेश्चन पढ़ने की टेक्निक है, पर इसमें बच्चे गलती कर जाते हैं जिससे पूरा क्वेश्चन गलत हो जाता है। Now let me see what people have to say here. In this particular example, let's do a poll. What is the correct answer in year one end? Would it be nine one three जैसा हमने पहले एस्टिमेट किया था उसके हिसाब से, और एट नाइन्टी फोर? तो मुझे समझ में भी आया अपन जो डिस्कस कर रहे हैं उसको डिस्कस करने का लॉजिक एज इन कितना है, एज इन कितना फायदा है उसका। चलिए नाइन वन थ्री ही रहेगा। योग बख्शी कहते हैं बहुत बढ़िया। योगेश कहता है एट नाइन्टी फोर होएगा, शाबाश। द वन कहते हैं एट नाइन्टी फोर। रचिता कहती है नौ सौ तेरह। सिमरन बोलती है एट नाइन्टी फोर। ऋषिकेश कहते हैं नौ सौ तेरह। चलिए खट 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 आने लग गया नौ सौ तेरह, नौ सौ तेरह, नौ सौ तेरह, एट नाइन्टी फोर, नौ तेरह, एट नाइनटी फोर, नौ सौ तेरह। अरे बहुत बढ़िया, यानी चल रहा है दोस्तों, दोनों चल रहा है। यहाँ पे अपन वोट देखते हैं, वोट कितने आ रहे हैं। एंड लेट्स सी, ओ फायदा तो होगा दोस्तों, लेकिन 48% लोगों को ये कंसेप्ट जो मैंने अभी बताया उससे फायदा हुआ है। 52% का सिर्फ रीइंफोर्स हो गया है कंसेप्ट। और इस पूरे डिस्कशन में सबसे conclusive determining line is this highlighted in red. बस यही समझाना चाह रहा था मैं दोस्तों। अब आप सुन लीजिए यहाँ पे क्या है कहानी। ऐसी है कि ये क्वेश्चन वाले की इच्छा है कि वो कैसे क्वेश्चन आपको बताए। आपको मैं ये कहता हूं, सुनना मेरी बात को, सुनना। आपको मैं कहता हूं कि यार मैं आर्टिकलशिप के तीन साल, लेट्स से फॉर एग्जांपल तीन साल की पढ़ाई के लिए आप उच्चतम शिक्षा हासिल करने के लिए आपने अपनी फाउंडेशन की पढ़ाई पूरी करी, इंटर में आप पास हुए और अब आप आर्टिकलशिप और उच्चतम पढ़ाई के लिए इंदौर आते हैं। और आप इंदौर आए हैं और इंदौर आने के बाद क्या कहते हैं आप? तो घर वालों को आपने पहले ही बोल दिया कि देखो हम इंदौर जाएंगे तो हमें लगता है टोटल तीन साल में तीन लाख रुपए हमारा खर्चा आएगा, इसमें हमारा सब हो गया, कोचिंग, रहना वहना सब, तीन लाख रुपए का टोटल खर्चा है। घर वालों ने बोला ओके ठीक है नो प्रॉब्लम। तो इसका मतलब मुझे एवरेज लग रहा था एक लाख का खर्चा हर साल होगा। ओके ठीक है नो प्रॉब्लम। नेक्स्ट, पहले साल हम जब यहाँ पर आए तो लेट्स से फॉर एग्जांपल हमारा 1.5 लाख का खर्चा हो गया, तो एस्टिमेट चेंज हो गया क्या? तो अगर मैं घर वालों को बोलता हूँ कि सुनो पहले साल मेरा 1.5 लाख का खर्चा हो गया है, पर मेरा अभी भी एस्टिमेट वही है कि मेरा एवरेज खर्चा तीन साल का तीन लाख रुपए यानी वन लाख रुपीज पर एनम होगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि रिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि फर्स्ट ईयर 1.5 लाख खर्चा किया है, टोटल एक्सपेंस 3 लाख ही होगा, यानी शायद आने वाले दो सालों में मैं 75 75,000 या एक लाख और पचास ऐसे कुछ करके मैचअप कर लूंगा। पर अगर मैं कहता हूं कि फर्स्ट ईयर मेरा खर्चा 1.5 लाख हो गया और मैं बोलता हूं कि however now I am thinking और I am believing और I am expecting that the remaining expenditure of the remaining years would be 1 lakh per annum only, तो फिर मैं बोलूंगा यार मेरा टोटल खर्चा कितना हो गया 1.5 प्लस 1 एंड 1 2, यानी कि टोटल 3.5। तो ये आपका एस्टिमेट और आपका बोलने का तरीका है जो आपका आंसर डिसाइड करेगा। इस क्वेश्चन ने क्या बोला है, एक्चुअल फॉरफीचर फर्स्ट ईयर में 95% थे, 50 लोग चले गए। And at the end of year one, enterprise still expects that the actual forfeiture will average 3% per year for a 3 year vesting period. यानी वो केस है कि मैंने घर वालों को बोला कि मेरा एवरेज एक लाख रुपए पर एनम का खर्चा है तीन साल तक का, पहले साल 1.5 लाख हो गया, फिर भी मैं बोल रहा हूं कि तीन साल का मेरा एवरेज खर्चा 1 लाख पर एनम ही होगा। इसका मतलब कि फर्स्ट ईयर के जो एक्सपेंस है रिस्पेक्टिव ऑफ दैट मेरा टोटल एक्सपेंस का एस्टिमेट तीन लाख का तीन लाख ही। सेम इसी लॉजिक से यहाँ पे फर्स्ट ईयर में भले ही ज्यादा एम्प्लॉय छोड़ के चले गए, पर मुझे लग रहा है तीन साल में एवरेज 3% पर एनम ही छोड़ के जाने वाले हैं। यानी कि, यानी कि इससे मैं ये कंक्लूड कर सकता हूं क्या कि ऑन एन एवरेज यहाँ पे अगर देखा जाए दोस्तों तो हमारे खर्चे में कोई एक्सपेक्टेशन में चेंज नहीं है। ये यानी सर आप बोल रहे हो फाइव परसेंट ट्रेंड ट्रेन है, बिल्कुल सही कहा बेटा आप। आगे, During year two, however, the management decides that rate of forfeiture is likely to continue to increase and the expected forfeiture rate for entire award, award का मतलब होता है period, is changed to 6% per annum. तो अब आप सेकेंड ईयर में आपको लग रहा है कि एंटायर अवार्ड में 6% पर एनम छोड़ के जाएंगे, तो आप करोगे 1000 into point nine four to the power 3। Second year में कितने छोड़ के गए ये तो दिया नहीं है, फर्स्ट ईयर के दिए हैं उससे मतलब नहीं है, क्योंकि ये बोल रहे हैं एंटायर अवार्ड के लिए 6% है। अगर वो ये बोलते थे कि सेकंड ईयर में 6% है और लग रहा है बचे हुए पीरियड में 6% जाएंगे, तो फिर अपन एक्चुअल रिटायरल्स कंसिडर करते हैं। तो यहाँ पे अब मेरा क्या आंसर हो जाएगा, ये इंटू एक हज़ार एक दो तीन, ये थर्टी वन, तो यहाँ ये हो जाएगा, यहाँ पे ये हो जाएगा, और फाइनली फिर आखिरी में आपको बोला है कि अज्यूम डेट 40 ने एक्चुअल में वेस्टिंग पीरियड कंप्लीट किया है, तो ये 840 हो जाएगा। अब आपको मैं खर्चा भी बता देता हूँ। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले क्या निकालता हूँ, cumulative share based payment reserve कितना बनाना चाहिए था। तो, uh, I would say 15 fair value है, 300 ऑप्शन है और 913 एम्प्लॉय लग रहा है करेंगे काम, और अभी मुझे 1/3 बनाना है। तो ये लॉजिक से मेरा टोटल खर्चा कितना हो जाना चाहिए, nine one three into four lakh fifty six thousand five hundred. मेरा opening share based payment reserve कितना था, निल। तो मेरा फॉर द ईयर का employee benefit expense which will go to share based payment will be 456500। Second year में क्यूमुलेटिव खर्चा मेरा कितना लगने लगा है मुझे, तो I would say कि 15 है, 300 ऑप्शन है, 831 employee expected to complete, but two by three, दो साल हो चुके हैं आउट ऑफ 3, तो क्यूमुलेटिव खर्चा मेरा कितना बुक होना चाहिए था, 2493। पहले में कुछ गड़बड़ हो गई है, फिफ्टीन तीन सौ नौ सौ तेरह, थर्टीन सिक्सटी नाइन फाइव हंड्रेड। अब लास्ट ईयर में thirteen sixty nine five hundred book कर चुका हूँ और अब मुझे 2493 चाहिए, तो मैं 1123500 का खर्चा इस साल बुक करूँगा। ये मेरा फाइनल आंसर है। और लास्ट ईयर में टोटल एक्सपेंस आप कितना करेंगे, 15 300 एम्प्लॉय वेस्टिंग पीरियड पूरा हो चुका है into eight forty, sorry eight forty employee three hundred options, तो टोटल 37,80,000 का एक्सपेंस बुक हो जाना चाहिए था। पिछले दो सालों में मैं टोटल 2493 बुक कर चुका हूँ, तो twelve lakh eighty seven thousand rupees का एक्सपेंडिचर बुक हो जाएगा। इसकी जर्नल एंट्री कैसी होगी? तो employee benefit expense debit to share based payment reserve, year one, year two और ईयर थ्री। कितने से खर्चा बुक होगा? एग्जैक्टली इसी अमाउंट से। Cheating, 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 guys, don't you feel J about this? तो इतने से आप खर्चा बुक कर देंगे और ये खर्चा आपका कहाँ जाना चाहिए? पीआरएल में। आखिरी में फिर ऑप्शन वेस्ट हुए नहीं हुए वो सब दिया नहीं। अब let's say for example total आपने इतना खर्चा बुक कर दिया और आपको बोला कि दस परसेंट एम्प्लॉय ने एक्सरसाइज नहीं किया, लैप्स कर दिया, बाकी ने कर लिया, तो फिर उस केस में आप क्या करो, आप वो दस परसेंट एम्प्लॉय का शेयर बेस्ड पेमेंट रिजर्व को रिजर्व में डाल दो और बाकी की एंट्री आप कर दो bank account debit exercise price से शेयर बेस्ड पेमेंट रिजर्व जो नाइन्टी परसेंट है of the total to share capital जो फेस वैल्यू के हिसाब से बनता है, बचा हुआ सिक्योरिटी प्रीमियम। ये बातों ही बातों में अपनी अकाउंटिंग भी हो गई और नंबर ऑफ एम्प्लॉय कैसे कैलकुलेट करना है इसका डिस्कशन भी हो गया। और इसके लिए आपको नोटिंग चाहिए तो आप बोर्ड नोट्स या ब्रह्मास्त्र दोनों देख सकते हैं। अगर क्वेश्चन में आपको स्पेसिफाई, ये पूरा आंसर किस पे डिपेंडेंट है, क्वेश्चन कैसा बनाए। क्वेश्चन बोलता है number of employee expected to retire over the whole of the vesting period अगर दिया है आपको whole of the vesting period, तो आप number of employee expected to retire over the whole of vesting period लेंगे। जो एक्चुअल नंबर ऑफ एम्प्लॉय छोड़ के गए हैं वो इररेलेवेंट है, except obviously for the last year. Last year में तो एक्चुअली लेते हैं। पर अगर आपको question number of employee that are expected to retire over the remaining vesting period दिया है कि भाई हमें अगले दो साल में लग रहा है इतने छोड़ के जाएँगे, तो जब आप नंबर ऑफ एम्प्लॉय कैलकुलेट करोगे तो जो एक्चुअल नंबर छोड़ के गए वो माइनस करोगे आप इस साल के एम्प्लॉय जो छोड़ के गए उसमें से, और फिर उसके बाद आपके जो एक्सपेक्टेड रिमेनिंग पीरियड के रिटायरल्स हैं वो और माइनस करो। तो इस एग्जाम्पल में अगर आपको बोलते हैं कि हमारे थाउजेंड एम्प्लॉय है, पहले साल फिफ्टी छोड़ गए और अब लग रहा है कि अगले दो सालों में थ्री परसेंट पर एनम छोड़ के और जाएँगे, ना कि पूरे तीन साल के पीरियड में जैसा लिखा हुआ है, तो मैं नाइन फिफ्टी में थ्री परसेंट थ्री परसेंट और माइनस करता। ठीक है, इसके ऊपर यहाँ पे आपको एग्जाम्पल दिया हुआ है, आप इन एग्जाम्पल्स को देख से एक बार इसे कंक्लूड कर सकते हो कि ये क्या कहानी है और कैसे हो रही है, जिससे आप नंबर ऑफ एम्प्लॉय में कभी गलती नहीं करोगे। बट I think मैंने आपको सफिशिएंटली इसको एक्सप्लेन कर दिया है। चलिए, ओके, नौ सौ तेरह रुपये कैसे आई और नौ सौ तेरह एम्प्लॉय कैसे आए? नौ सौ तेरह एम्प्लॉय ऐसे आए हैं, one thousand into three percent are expected to go every year. अब आपको ऐसे समझ में आना चाहिए बेटा, भाई सीधी सी बात है, हजार में से तीन परसेंट छोड़ के जाएँगे तो कितने बचेंगे? नाइन्टी सेवन परसेंट। फिर इसके तीन परसेंट छोड़ गए तो नाइन्टी सेवन परसेंट बचे, फिर इसके तीन परसेंट छोड़ गए तो नाइन्टी सेवन परसेंट बचे, तो ये नौ सौ तेरह आ गया।
चलिए दैट्स अबाउट इट. इसके साथ आपका किसका डिस्कशन कंप्लीट हो जाता है। शेयर बेस्ड पेमेंट्स के अंतर्गत अगर आप एम्प्लॉय को एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंसेस, सॉरी, अगर आप एम्प्लॉय को इक्विटी सेटल प्लान्स दे रहे हो तो उसमें आपको किस तरह से कैलकुलेट करना पड़ेगा, क्या कैलकुलेट करना पड़ेगा कि हमें कितना प्रोविजन बनाना होगा। चलिए जी, बढ़िया हो गया, ये क्लियर हो गया। अब इसमें सर कुछ क्वेश्चंस ऐसे हो जाएं जिसमें कंडीशंस, वेस्टिंग कंडीशन चेंज हो रही है, अलग-अलग तरह की कंडीशन चेंज हो रही है, वो सब कॉन्सेप्ट बिल्डर आपको किताब में दिए हुए हैं, आप खुद आपके लेवल पे चाहो तो उसकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा। अब मैं सीधे अगले कॉन्सेप्ट के ऊपर जंप करूंगा। तो I am not taking those concept की सर वेस्टिंग पीरियड की बजाय लेट्स से फॉर एग्जांपल अगर एक्सरसाइज प्राइस चेंज होती तो क्या होता, या लेट्स से फॉर एग्जांपल अगर हमारे नंबर ऑफ ऑप्शंस एम्प्लॉय के चेंज होते तो क्या होता, कब कंसिडर करते नहीं करते। मैंने उसका लॉजिक आपको समझा दिया है। प्रैक्टिस क्वेश्चंस आपके पास हैं बोर्ड नोट्स में, आप देख सकते हैं। कॉन्सेप्ट बिल्डर जिनके पास स्ट्राइकर है वहां पर अवेलेबल है, अदरवाइज बोर्ड नोट्स में भी कॉपीड है। तो अब हम क्या डिस्कस करेंगे, अब अपन डिस्कस करेंगे मॉडिफिकेशंस और कैंसिलेशंस ऑफ द स्कीम, यानी कि चेंज इन एस्टिमेट नहीं, change in scheme. What happens if there is a change in scheme. और ये इंस्टीट्यूट का one of the favourite topics for exam है, one of the favourite topics for exam. चलिए भैया, बढ़िया सर, एकदम मजा आ रहा है रिवाइज करने को, बहुत बढ़िया। योगेश भाई ने पूछ लिया सर कितना टाइम लगेगा, बहुत बढ़िया। किसी ने पूछ लिया सर यूट्यूब पर आएगा क्या, तो जाएं घूमने फिरने, बहुत बढ़िया। क्या मैं बोल सकता हूँ वेस्टिंग पीरियड हमारा, क्या पूछा है भाई ने, vesting period can be greater than service condition period but can never be less than service condition period. ऐसा अभी कंक्लूड नहीं करेंगे, मॉडिफिकेशन के बाद आप खुद ही कर लोगे। चलिए सर स्पीड बढ़ा दीजिए थोड़ी सी। चलिए शिव भाई हैं, वो तो नाम ही उनका शिव है तो उनको कोई दिक्कत ही नहीं है। अभी देखो स्पीड के तो ऐसे हैं कि अपन सजेशन सुनने लग जाएं तो हा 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 फीडबैक आते हैं, बढ़िया, बहुत अच्छा लगता है। संडे मन गया मेरा कल फीडबैक पढ़ पढ़ के, कुछ बहुत ही बेहतरीन फीडबैक भी दिया, कईयों ने बहुत ही क्रिटिकली वैल्यूएट करके भी अच्छे से फीडबैक दिया कि सर सब कुछ बढ़िया है, पर सुझाव दिए कुछ which are, uh, very well welcome कि सर आप, uh, बीच में थोड़ा सा राइटिंग करवा दीजिए, कुछ नोटिंग करा दीजिए। तो दोस्तों मेरे पास समय ही नहीं है, इस कारण से समस्या है। वो सब आप रेगुलर और फास्टर बैच में, किसी ने कहा कि भाई आप एक एक चीज़ के एक एक छोटे छोटे क्वेश्चन कराते जाओ, ये सब दोस्त अपन क्लास में कराते हैं कॉन्सेप्ट बिल्डर्स के फॉर्म में, ये यहाँ पे नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, इसका objective is something is to more of quickly revise along with few large big important questions and not to develop और कॉन्सेप्ट्स। आप यूं समझ लो वो तो अपन रिवीजन में कॉन्सेप्ट डेवलपमेंट साथ साथ में कर रहे हैं, मैं लॉजिक भी दे रहा हूँ, उसकी अंडरस्टैंडिंग भी दे रहा हूँ, बट उससे उम्मीदें अपनी थोड़ी और बढ़ती जा रही है जो होना चाहिए, क्योंकि दुनिया कायम है उस पर। But then at the end of it कहीं ना कहीं हमें टाइम कंस्ट्रेंट के साथ बैच का ऑब्जेक्टिव दिमाग में रखना पड़ेगा। It is basically to recap things for once.
ओके, चलिए बढ़िया है, ओके सब सही चल रहा है सर, धन्यवाद बहुत बहुत आपका टू रीइंफोर्स द कॉन्सेप्ट। और अब अपन आगे बढ़ते हैं। चलिए तो दोस्तों, चेंज इन स्कीम मतलब ये कि एस्टिमेट चेंज नहीं हो रहा है बेटा, एस्टिमेट चेंज नहीं हो रहा है, कमबख्त कंपनी ने स्कीम ही बदल दी। अरे स्कीम क्यों बदली सर? अरे यार पूछो ही मत, कंपनी ने स्कीम बदल दी, कैसे, कैसे पॉसिबल है? समझिए आप। मैंने एम्प्लॉय को बोला था, एम्प्लॉय तीन साल काम करना, तीन साल काम करोगे तो मैं तुम्हें अपना एक शेयर पचास रुपए में दूंगा जिसकी मार्केट वैल्यू सौ चल रही है। चलिए <clears throat> मार्केट वैल्यू सौ चल रही है और शेयर की एक्सरसाइज प्राइस पचास रुपए। तो एम्प्लॉय खुश थे कि चलो ठीक है, फायदा दिख रहा था उनको। वेस्टिंग पीरियड था लेट्स से चार साल का। अब ध्यान से सुनना आप इसको, अब चैटे बंद कर दो आप और यहाँ पे दो। हाँ मैं, मैं, मैं स्पीड मेरे हिसाब से रखूंगा दोस्तों। चलिए, I try to be relevant for majority of the people provided they are here, keeping in mind the context of the batch. Exercise price, let's say for example, is 50. Share की fair market value on grant date was, let's say, 100, or let's say vesting period was given to you of, uh, 4 years. Fair value क्या जरूरी है, क्या पचासी होगी? नहीं सर, जरा भी नहीं है। तो मैं आपको बोलता हूं यहाँ पे कि हमारी फेयर वैल्यू यहाँ पे मार्केट वैल्यू शेयर की सौ थी, एक्सरसाइज प्राइस पचास थी, लेकिन उसके बावजूद भी लेट्स से हमारी फेयर वैल्यू जो आ रही है वो it was coming to sixty rupees. ये गिवन इन द क्वेश्चन है और ये सब ग्रांट डेट की बात हो रही है। Let's give a date to the question one four twenty. अब ध्यान से सुनना आप, बंद कर दो चार्ट्स वगैरह सब यहाँ पे दीजिए। हुआ ये दोस्तों कि let's say for example on one four twenty two fair market value of shares of company dropped to just let's say 65 rupees. Company के शेयर की मार्केट वैल्यू गिर के 65 रुपीस हो गई। अच्छा, अभी भी एम्प्लॉय को फायदा तो दिख रहा है, क्योंकि आज भी अगर वो शेयर लेगा तो हालांकि आज नहीं मिलेगा, दो साल बाद मिलेगा, बट उसको 50 पे मिल जाएगा तो थोड़ा फायदा तो है, पर वो मोटिवेशन लेवल नहीं है। प्लस क्या हो रहा है, शेयर नीचे गिरते जा रहा है ना, तो अब एम्प्लॉय को ऐसा लगने लगा है कि यार ये तो कमबख्त और जाएगा नीचे। अब ईसॉप वाकई एक ऐसी चीज होती है जिसके कारण कई बार कंपनी से एम्प्लॉय छोड़ के नहीं जाता है। क्यों? क्योंकि सोचो आप दो साल पूरे कर चुके हो और अगर आपके पास खूब सारे ईसॉप पे दो साल बाद वेस्ट होने वाले हैं, तो आप क्या बोलोगे, यार आज मैं कंपनी छोड़ के दूसरी कंपनी में जाऊंगा तो मेरे जो ईसॉप के दो साल हो चुके हैं और सिर्फ दो साल बाद इतने फायदा मिलने वाला है वो छुप जाएगा। तो दूसरी कंपनी में वो जाएगा तो क्या करेगा, ज़्यादा पैसे मांगेगा, तो हो सकता है कि दूसरी कंपनी उसे ना रिक्रूट करे, इस कारण से वो बंदा इस कंपनी में ज़्यादा रुकेगा अगर वो मनी ड्रिवन है प्योरली। तो तीन साल हो गए, अब वो बोलेगा डेफिनेटली यार साल भर ही तो रुकना है, साल भर रुकता हूँ, ईसॉप ले लेता हूँ, उसके बाद छोड़ूंगा कंपनी, दूसरी जॉब ढूंढूंगा। पर ऐसे में जब उसको दिख रहा है कि यार शेयर की प्राइस गिरते जा रही है तो उसको लग रहा है क्या मालूम यार चार साल रुकेंगे और मालूम पड़ा तब शेयर गिर के पचास पे ही आ गया और पचास एक्सरसाइज प्राइस है, तो इससे अच्छा मार्केट में जाके खरीद लेंगे, तो मेरा इंटरेस्ट नहीं अब कंपनी में रुकने का, मैं दूसरी जगह अगर सेम सैलरी में थोड़ा दस बीस परसेंट हाइक मिलता है जॉब ज्वाइन कर लेता हूँ। कंपनी नहीं चाहती ऐसा हो क्योंकि इसलिए ईसॉप दिए नहीं थे, तो कंपनी ने आज क्या किया, ईसॉप की रिप्राइसिंग कर दी। लेक्चर होने के <clears throat> बाद आप स्पीड बढ़ा के देख सकते हैं, किसी ने सुझाव दिया, मैंने चैट पढ़ ली बीच में, वो ऑप्शन हमेशा आपके पास है, पर अभी आप सभी लोग कंप्लीट करो दोस्तों, थोड़ा स्पीड प्लस माइनस है तो आप साथ में, आपको लग रहा है धीरे चल रहा है तो साथ में क्वेश्चन सॉल्व करते रहो। अब यहाँ पे ऐसा हुआ है दोस्तों कि सिक्सटी फाइव रुपीज कंपनी की शेयर की प्राइस गिर के हो गई है और एक्सरसाइज प्राइस पचास है। कंपनी चाहती है एम्प्लॉय स्टे करे, तो कंपनी ने क्या किया, एम्प्लॉय को मोटिवेट करने के लिए स्कीम में एक छोटा सा मॉडिफिकेशन डाला। क्या मॉडिफिकेशन डाला? The exercise price was reduced to let's say thirty per share from fifty per share. क्या मैं इसे चेंज इन एस्टिमेट बोलूंगा? नहीं, ये है मॉडिफिकेशन ऑफ स्कीम, ये चेंज इन एस्टिमेट नहीं है। कमबख्त फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट में भी मॉडिफिकेशन, यहाँ पे भी मॉडिफिकेशन, जी हाँ। तो जब स्कीम मॉडिफाई होगी तो अब मैं क्या करूंगा, तो इंड एएस क्या बोलता है ध्यान से सुन लेना। इंड एएस बोलता है स्कीम के मॉडिफिकेशन के कारण आपकी स्कीम की फेयर वैल्यू जितने से बड़ी है उतना आप एडिशनल खर्चा आने वाले सालों में बुक करोगे ओवर एंड अबव द खर्चा जो आप पहले बुक कर रहे थे।
इसका मतलब अगर मैंने ये ऑप्शन let's say एक ही एम्प्लॉय को दे रखा है, फेयर वैल्यू पहले कितनी थी? साठ रुपए, चार साल थी, तो आप हर साल कितने रुपए एक्सपेंस बुक कर रहे होगे? तो हम share based payment employee benefit expense to share based payment reserve हर साल कितना बुक कर रहे होंगे? Fifteen per annum on one employee. तो ये मैंने ईयर वन में किया प्लस ये मैंने ईयर टू में किया, टोटल तीस हो गया। अब ईयर थ्री के बिगनिंग में क्या हुआ? स्कीम चेंज हो गई। तो जैसे ही आपकी स्कीम चेंज हुई है तो आपने कितने से कम कर दी एक्सरसाइज प्राइस? बीस रुपए से। तो बीस रुपए और खर्चा बुक नहीं करना है। ये क्या बोलते हैं? You will have to book additional expense which will be equal to the increase in the fair value of the modified scheme on the date of modification over the remaining vesting period. इसका मतलब क्या है? तो let's say fair value of option on one four twenty two, कौन सा ऑप्शन? ओरिजिनल ऑप्शन जिसकी मार्केट वैल्यू 65 हो गई थी, एक्सरसाइज प्राइस 50 थी, let's say इसकी फेयर वैल्यू सिर्फ अठारह रुपए रह गई थी क्योंकि एक्सरसाइज प्राइस इतनी कम हो गई थी, तो ये 50 से गिर के सीधे 18 पे आ गया था। But fair value of let's say the revised option on one four twenty two was let's say thirty seven rupees, क्योंकि आपने एक्सरसाइज प्राइस बीस रुपए से कम करी, उसमें subject to some adjustment thirty seven rupees आ रही है। तो आपकी कितने से फेयर वैल्यू बढ़ गई है? उन्नीस रुपए से। तो अब आपको एडिशनल एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस कितना बुक करना पड़ेगा? Nineteen rupees over the remaining vesting period of two years, यानी नाइन पॉइंट फाइव। तो आपका total employee benefit expense third year और फोर्थ ईयर का कितना हो जाएगा? इट विल बिकम, पहले कितना बुक कर रहे थे बेटा? पंद्रह रुपये प्लस नाइन पॉइंट फाइव, 24.5। तो आपकी एंट्री होगी अब थर्ड और फोर्थ ईयर की employee benefit expense to share based payment reserve 24.5। Logic पूछे उसका ये है कि देखो, सबसे पहली बात, आपने जो शुरू में खर्चा पंद्रह रुपए सोचा था हर साल का, चार साल का, ये तो आपको बुक करना है क्योंकि शेयर की मार्केट वैल्यू गिर करने से अगर फेयर वैल्यू ऑप्शन की कम होती है तो हमें इससे कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि हमने तो ग्रांट डेट पे डिसाइड कर लिया कितना खर्चा बुक करना है, वो आगे तक करते रहेंगे। नंबर वन। नंबर टू, लेकिन अगर आपने स्कीम में एम्प्लॉय को एक्स्ट्रा बेनिफिट दिया है कभी, तो हमें तो फिर और खर्चा बुक कराना पड़ेगा, क्योंकि अभी जो हम खर्चा बुक करवा रहे थे वो क्या सोच के करा रहे थे, ग्रांट डेट की फेयर वैल्यू और फेयर मार्केट वैल्यू का डिफरेंस। पर अभी आज आपने स्कीम को और बेहतर कर दिया है, तो स्कीम को बेहतर करने के लिए मैं ये देखूँगा कि आपने कितने से बेहतर करी है स्कीम। तो मैं यहाँ पे कंपैरिजन ये नहीं करूँगा कि भैया जो ओरिजिनल स्कीम थी उसकी फेयर वैल्यू पचास रुपए थी और आज जो नई स्कीम है उसकी थर्टी सेवन है, तो तेरह का नुकसान ही हुआ है ना। इनफैक्ट एम्प्लॉय का फायदा हुआ है। क्यों? क्योंकि देखो ऐसे भी अगर मैं मॉडिफिकेशन नहीं करता तो ये स्कीम गिर के अठारह रुपए की फेयर वैल्यू रखती है आज। तो मॉडिफिकेशन करने से फेयर वैल्यू कितने से बढ़ गई है, it is increase by nineteen rupees. भले आपने एक्सरसाइज प्राइस बीस से कम करी पर फेयर वैल्यू से उन्नीस से बढ़ी है, क्वेश्चन में दिया हुआ है। तो इस केस में आपको नाइनटी रुपीज का एक्स्ट्रा खर्चा बुक करना है। कितने पीरियड में? रिमेनिंग वेस्टिंग पीरियड, और जो पुराना बुक कर रहे थे वो करते रहो। तो इसका मतलब क्या हुआ, मॉडिफिकेशन की अकाउंटिंग कैसे होती है? मॉडिफिकेशन की अकाउंटिंग में जो आप अभी तक खर्चा बुक करते थे वो करते रहेंगे, पर आपने अगर कोई एक्स्ट्रा बेनिफिट एम्प्लॉय को दिया है तो उसका एडिशनल खर्चा आप और बुक करेंगे। अब आप इसमें एडिशनल बेनिफिट एम्प्लॉय को कैसे दे सकते हो? तीन तरीके से। सुन लो पहले, उसके बाद क्वेश्चन पूछना। तीन तरीके से आप एम्प्लॉय को एक्स्ट्रा बेनिफिट दे सकते हो। किसी ने एक बढ़िया कॉन्सेप्ट दिया है कि भैया इसको अपन ये मान लें कि ये एक अपने आप में एक नई स्कीम जैसा है। इस केस में मैं बोल सकता था कि आप ये मान लो ये इंक्रीमेंट जो दिया है ये आज इसे नई स्कीम की तरह अकाउंट फॉर करते तो कैसे करते, बिल्कुल सही है आपका कहना, बट ये मैंने क्यों नहीं बोला समझो आप। मुझे एम्प्लॉय को स्कीम में और फायदा पहुंचाना है तो मैं कैसे फायदा पहुँचा सकता हूँ? पहला तरीका मेरा फायदा पहुँचाने का, पहला तरीका मेरा फायदा पहुँचाने का कि मैंने उसकी क्या करी, एक्सरसाइज प्राइस कम कर दी। दूसरा तरीका फायदा पहुँचाने का, मैंने वेस्टिंग पीरियड कम कर दिया। तीसरा तरीका फायदा पहुँचाने का, मैंने नंबर ऑफ ऑप्शन उसको बढ़ा के दे दिया। सही है? हाँ, बात तो सही है। अब इन तीनों फायदों में अकाउंटिंग कैसे होगी? तो अभी तक मैंने क्या लॉजिक दिया आपको, तो मेरे लॉजिक को अब अपन इसको ब्रह्मास्त्र या आप चाहें तो बोर्ड नोट से देख लो। मॉडिफिकेशन किया है और ये मॉडिफिकेशन एम्प्लॉय को फायदा पहुँचा रहा है। बेटा क्या पहुँचा रहा है? फायदा। तो फायदे में लॉजिक ये था कि जो ओरिजिनल स्कीम का एक्सपेंस है वो जैसे पहले रिकॉर्ड हो रहा था करते जाओ, और जो इंप्रूवमेंट है उसको आप additionally employee benefit expense remaining vesting period में बुक करो। अब सवाल यह है कि ये जो आपने इंप्रूवमेंट दिया है ये इंप्रूवमेंट कैसे कैलकुलेट किया जाएगा और ये इंप्रूवमेंट क्या-क्या फॉर्म में हो सकता है, ये दो बातें। आइए, एक, if the improvement is equity instrument granted under the modified scheme on the modification date और डेट ऑफ रिप्राइजिंग की फेयर वैल्यू क्या है, यानी ये रिवाइज्ड स्कीम की फेयर वैल्यू और what is the fair value of equity instrument granted as per the original scheme. मेरे एग्जाम्पल में वो आज कितने पे आ गया था, 15, और मैंने रिप्राइस किया एज इन कितने पे आ गया था, सॉरी 15 नहीं 18, मैंने रिप्राइस किया तो 37 हो गया, तो ये 37 और ये 18, तो 19 का फायदा है। This is something which is improvement and scheme, जिसको आप कब खर्चा बुक करोगे, over the remaining vesting period. इसमें यह भी हो सकता था कि आप एक्सरसाइज प्राइस करने की जगह कम नंबर ऑफ ऑप्शन बढ़ा दो, तो मैंने नंबर ऑफ ऑप्शन डबल कर दिए। तो अपन क्या बोलेंगे, जो स्कीम पे अभी तक अपना खर्चा बुक होते था वो एज इट इज होते रहने दो, जितने ऑप्शन अब मैंने और दिए हैं उसकी आज क्या फेयर वैल्यू आ रही है वो fair value remaining vesting period में और खर्चा बुक कर दो, पॉसिबल था। बस इसमें जो तीसरी पॉसिबिलिटी है वो थोड़ा ध्यान से सुन लीजिए। अगर वेस्टिंग पीरियड आपका कम हो गया है, तो मैंने एम्प्लॉय को क्या बोला था इस पर्टिकुलर केस में कि तुझे एम्प्लॉय ये स्कीम कितने साल में वेस्ट होने वाली है, 4 साल में। 2 साल पूरे होने के बाद थर्ड ईयर के बिगनिंग में सपोज मैंने क्या किया, एक्सरसाइज प्राइस कम नहीं की और मैंने बोला चल 1 साल में ही वेस्ट हो जाएगा, ताकि एम्प्लॉय ये साल तो पूरा करे रुके, तो वेस्टिंग पीरियड 1 साल हो गया। तो अब इससे आप बताइए क्या आपकी फेयर वैल्यू वगैरह के कोई चेंज डिस्कस करने हैं? नहीं। इंड एएस कहता है this is known as acceleration of scheme. ये एकमात्र ऐसा एक्सेप्शन है दोस्तों जहाँ पे अगर आपके मॉडिफिकेशन से स्कीम एक्सेलरेट होती है तो फिर आपका जो एग्जिस्टिंग एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस है वो भी चेंज हो जाएगा। और वो कैसे चेंज होगा, अब आप रिवाइज्ड वेस्टिंग पीरियड पे उसका कैलकुलेशन करेंगे। तो let me show what it says. अगर किसी भी पर्टिकुलर केस में इंड एएस में <laughs> अगर एक्सेलरेशन ऑफ स्कीम हो रहा है यानी वेस्टिंग पीरियड रिड्यूस हो रहा है, तो उस केस में आपको खर्चे प्रीपोन करना है। कैसे? तो जो रिमेनिंग एक्सपेंस है वो आप इमीडिएटली प्रोवाइड फॉर कर दो अगर आपकी स्कीम अभी वेस्ट करा दी है, और अगर आपकी अभी नहीं कराई है और बोला एक साल में वेस्ट होएगी तो आप रिमेनिंग एक्सपेंस को एक साल में बुक कर दो। यानी यहाँ पे जो पुरानी वाली स्कीम है आपकी, उसकी अकाउंटिंग अभी तक कैसी हो रही थी पहले जैसी, अब यहाँ चेंज हो गया। पुरानी वाली स्कीम में भी अब आपको क्या करना पड़ेगा, आप पहले क्या कर रहे थे मेरे इस एग्जाम्पल में हर साल खर्चा one by four of sixty rupees book कर रहे थे, तो आपने फर्स्ट ईयर में पंद्रह बुक किया, सेकेंड ईयर में पंद्रह बुक किया और थर्ड ईयर में आपने कोई एक्सरसाइज प्राइस चेंज नहीं की और बोला कि तीन साल में वेस्ट हो जाएगी। तो इस केस में आप जो बचे हुए थर्टी रुपीज़ का एक्सपेंस है वो पूरा थर्ड ईयर में बुक कर दोगे। क्यों? एक्सेलरेशन में पुराना खर्चा भी जल्दी बुक होता है। बाकी सारे केसेस में अपन पुराने खर्चे एज इट इज जैसे बुक हो रहे थे होते रहने देते हैं, सिर्फ जो एडिशनल बेनिफिट पहुंचाया है उसको अलग से खर्चा over the remaining vesting period book. Sir कभी दोनों हो जाता, फेयर वैल्यू भी कम हो गई होती और एक्सेलरेशन भी हो गया होता, तो पुरानी स्कीम का बचा हुआ खर्चा एक साल में बुक होगा यानी थर्टी, और जो भी आपने फेयर वैल्यू बेनिफिट पहुंचाया उसका एक वेस्टिंग पीरियड है वन ईयर का, तो फिर वन ईयर में बुक होगा। सर कभी वेस्टिंग पीरियड बढ़ जाता तो क्या होता, उसे बोलते हैं अनफेवरेबल टू एम्प्लॉय, उसके ऊपर अब अपन आएंगे। पहले अभी मैंने सिर्फ क्या बताया, ऐसे चेंज इन स्कीम जिससे क्या हो रहा है, फेवरेबल बेनिफिट हो रहा है, यानी इंस्टीट्यूट सॉरी एम्प्लॉय को आपके क्या हो रहा है, कहीं ना कहीं फायदा।
तब आप इसे प्रोस्पेक्टिव कोई बोलेगा, रेट्रोस्पेक्टिव, उन सबसे कंफ्यूज मत हो। लॉजिक ये है, पुराना जो चल रहा था चलने दो, जो एक्स्ट्रा बेनिफिट है रिमेनिंग वेस्टिंग पीरियड में खर्चा बुक कर दो, लेकिन पुराना जो चल रहा था वो जल्दी खर्चा बुक होगा अगर वेस्टिंग पीरियड स्कीम के मॉडिफिकेशन से कम हो गया है, इसे बोलते हैं एक्सेलरेशन ऑफ स्कीम। ये इसका लॉजिक है। पर ये पूरा डिस्कशन किससे रिलेटेड था, जब आपने स्कीम में बेनिफिट किसको पहुंचाया है, एम्प्लॉय को, और एक्स्ट्रा बेनिफिट पहुंचाने की बात की। इसमें एक छोटा सा पॉइंट और नोट कर लेना, कभी ऐसा हुआ है कि मॉडिफिकेशन में आपने एम्प्लॉय को कुछ कैश वैश पे कर दिया, तो आप ये समझ लीजिए ना कि आपने जो कैश वगैरह पे करी है उतना खर्चा आपको और बुक करना पड़ेगा। तो लेट्स से फॉर एग्जांपल यहाँ पे सुनना मेरी बात, इस पर्टिकुलर केस में मैंने क्या किया, फेयर वैल्यू ऑप्शन की अठारह रुपये हो गई थी, मैंने रिप्राइस किया और थर्टी सेवन उसकी फेयर वैल्यू हो गई। और यहाँ पे लेट्स से फॉर एग्जांपल मैंने एम्प्लॉय को दो रुपये कैश और पे कर दी, तो अब आपको खर्चा नाइनटीन की बजाय ट्वेंटी वन बुक करना पड़ेगा। अब इसी बात है, दो रुपये कैश में भी मैंने लिखा होगा कंडीशन कि भैया तुझे दो साल पूरे करना पड़ेंगे, तो इसके लिए आपका खर्चा जितनी कैश एम्प्लॉय को दी बढ़ जाएगा। But presentation point of view से आप उसे ऐसा मत दिखाना कि अगर आप इस पर दो रुपये कैश और दे रहे हो तो खर्चा ट्वेंटी वन है, ये तो सही है, पर आप इसे प्रेजेंट कैसे करोगे? आप बोलोगे fair value of existing option अठारह थी जिसमें से दो पे हो गई तो सोलह है, और आपने जो रिवाइज्ड ऑप्शन दिया है वो थर्टी सेवन का है, तो डिफरेंस ट्वेंटी वन। वही चीज़ यहाँ पे बताई गई है कि अगर आपने कोई कैश पे करी है तो कोई भी कैश एम्प्लॉय को मॉडिफिकेशन पे जो पे करी है उससे आप क्या करना, ओरिजिनल स्कीम की फेयर वैल्यू कम कर देना। तो जैसे ही ये कम होएगा तो ऑटोमेटिकली ये बढ़ जाएगा, ये कम हुआ माइनस कम होगा तो खर्चा बढ़ जाएगा। अल्टीमेटली कैश पे करिए तो उसको एडिशनली आपको एक्सपेंस बुक करना पड़ेगा। तो it will reduce the existing fair value of the scheme. ये सारे कौन से केस हो गए which are favourable to the employees. Now let's talk about cases which were unfavourable to the employees. यानी कि मैंने एक्सरसाइज प्राइस बढ़ा दी, क्यों बढ़ा दी? तो लेट्स से फॉर एग्जांपल मैंने अपने आर्टिकल्स को ईसॉप्स की स्कीम ऑर्डर करी थी, क्या सर आर्टिकल इंड एएस कंपनी थोड़ा है फॉर्म में, तो अरे समझने के लिए। और मैंने बोला था आर्टिकल जो तीन साल पूरा करेगा, जो कि करना ही है आप पर ट्रांसफर अगर आपने नहीं लिया, तो हमने कहा है कि भैया तीन साल पूरा करने पे हम आपको क्या करेंगे, हमारी कंपनी के लेट्स से फॉर एग्जाम्पल सौ ईसॉप्स देंगे। एम्प्लॉय बहुत मजे में आए और उन्होंने क्या किया, उन्होंने बढ़िया शड़िया काम शाम करना शुरू कर दिया। अब लेट्स से फॉर एग्जाम्पल उसके बाद कोविड आ गया, अब एम्प्लॉय घर से काम कर रहे हैं, कई सारे एम्प्लॉय आपस भी नहीं आ रहे, बोले नहीं सर हम तो घर से ही करेंगे। अब इस सारी सिचुएशन में कमबख्त क्या हो रहा है, all these particular things somewhere or the other is going to do what, somewhere or the other is, uh, creating some negative impact on the performance of the company. So now in this particular case, uh, मैंने एम्प्लॉय को बोला यार आओ यार अब वर्क फ्रॉम होम खत्म, आगे काम करो, अभी कोई आने को तैयार नहीं है। मैंने बोला यार मेरे को बहुत गुस्सा आ रहा है। बोला सर गुस्सा कर लो पर आएंगे नहीं, आप बोलो तो छोड़ देते। तो मैंने बोला यार देखो स्थिति खराब है, कोविड का भी बहाना था मेरे पास और एम्प्लॉय के परफॉर्मेंस के भी इश्यूज थे, तो मैंने स्कीम को रिड्यूस कर दिया। मैंने बोला ठीक है एम्प्लॉय, तुम्हें मैंने जो स्कीम ग्रांट करी थी, अरे दो मिनट चार्ट रुक जाओ अभी मैं देख नहीं रहा हूँ अभी, फिर बाद में एक साथ क्वेश्चन पूछना। तो मैंने स्कीम जो आपको दी थी उस स्कीम में मैंने आपको क्या बोला था कि सिक्सटी रुपीज़ फेयर वैल्यू थी ग्रांट डेट पे, उसकी चार साल का वेस्टिंग पीरियड था। तो सपोज ये वाली स्कीम का ही एग्जाम्पल मैं लूँ तो दो साल बाद मैंने बोल दिया कि भैया इसकी एक्सरसाइज प्राइस मैं पचास से बढ़ा के साठ कर रहा हूँ, या नंबर ऑफ ऑप्शन सौ से कम करके पचास कर रहा हूँ, या तीसरी पॉसिबिलिटी वेस्टिंग पीरियड चार साल से बढ़ा के पांच साल कर रहा हूँ, क्योंकि कोविड में एक साल तो काम कम ही हुआ है। तो नॉर्मली ऐसा होना बहुत चांसेस कम है, पर एक्सेप्शनल केसेस में ऐसा हो सकता है कि आप स्कीम को ऐसा मॉडिफाई करो और एम्प्लॉय मान भी जाए जहां पे स्कीम एम्प्लॉय के लिए फेवर में नहीं जा रही है, अनफेवरेबल। इंड एएस बोलता है this is not something which usually happens, और अगर ऐसा हो रहा है तो इसके लिए अगर आपने स्कीम में बेनिफिट कम भी किया एम्प्लॉय के, तो what we are going to do is we are going to ignore this change, खत्म। हम ये चेंज इग्नोर कर देंगे। इसका मतलब कोई भी अनफेवरेबल एम्प्लॉय के लिए चेंज हुआ है तो उसे इग्नोर कर दो, खत्म। तो हम बोलेंगे जो आपने एम्प्लॉय को बोला ना कि तेरा वेस्टिंग पीरियड चार की बजाय तीन साल, सॉरी पांच साल हो जाएगा, या आपने एक्सरसाइज प्राइस फिफ्टी की बजाय सिक्सटी कर दी, इससे वेस्टिंग पीरियड या फेयर वैल्यू चेंज हो रही है, आप उसे इग्नोर कर दोगे। लेकिन इंड एएस कहता है कि अगर आपने ऑप्शन कम कर दिए तो फिर उस केस में माना जाएगा कि जितने ऑप्शन आपने कम किए उतने ऑप्शन कैंसिल हो गए, और कैंसिलेशन ऑफ ऑप्शन में फिर दो पॉसिबिलिटी हो सकती है, या तो आपने ऑप्शन पूरे के पूरे कैंसिल कर दिए और कोई पैसा नहीं दिया, या फिर आपने ऑप्शन कैंसिल कर दिया और उसके बदले में थोड़ा सा पैसा दे दिया। अगर if it is a cancellation with cash payment तो इसकी अकाउंटिंग बायबैक जैसी होगी, but if it is a cancellation without cash payment it is इसकी अकाउंटिंग कैंसिलेशन जैसी होगी। अब जो मैं बोल रहा हूं उसको बिंदास आराम से मजे से सुन लो, नंबर वन। उसके बाद फिर मैं एक क्वेश्चन से आपको समझाऊंगा नंबर टू। इन दोनों चीजों को करने के बाद मैं इसका आपको वॉइस नोट दूंगा नंबर थ्री। ध्यान से सुनिएगा अब मैं किसकी बात कर रहा हूं। सबसे पहली बात, everybody please concentrate on listening to what I am saying. Number one, if I am reducing the benefit in the scheme and not cancelling any option, तो रिडक्शन ऑफ बेनिफिट तीन तरह से हो सकता है। नंबर वन, वेस्टिंग पीरियड बढ़ा देना, नंबर टू, एक्सरसाइज प्राइस बढ़ा देना, number three, number of option कम कर देना। तीसरे नंबर को छोड़ दो, बाकी के दो केसेस में आप उसे इग्नोर करोगे और जो खर्चा पहले पूरे वेस्टिंग पीरियड में जो बुक कर रहे थे करते रहो। यानी आपका ओरिजिनल वेस्टिंग पीरियड चार साल था और आपने बढ़ा के पांच कर दिया, तो आप जो पहले खर्चा बुक कर रहे थे वो चार साल में ही बुक करोगे, भले ही ऑप्शन पांचवें साल में वेस्ट होगा। इंड एएस बोलता है इसको इग्नोर करके अकाउंटिंग करो।
नंबर टू, आपने एक्सरसाइज प्राइस दस रुपए से बढ़ा दी, इससे फेयर वैल्यू गिर गई होगी। इंड एएस बोलता है इग्नोर करो, जो पहले फेयर वैल्यू लेके खर्चा बुक कर रहे थे करते रहो। लेकिन नंबर थ्री, आपने एम्प्लॉय को बोला था हर एम्प्लॉय को मैं क्या करने वाला हूं, I am going to give hundred options. अब मैं बोल रहा हूं एम्प्लॉय मैं तुझे पचास ऑप्शन ही दूंगा, तो माना जाएगा you have cancelled the fifty options. अब अगर आपने कैंसिलेशन किया और बदले में एम्प्लॉय को एक रुपया नहीं दे रहे हो आप, तो ऐसी सिचुएशन में इंड एएस कहता है कि आप जितना उस कैंसल्ड ऑप्शन का बचा हुआ खर्चा है पूरा का पूरा अभी बुक कर दो, employee benefit expense to share based payment reserve. और ये मान लो कि ऑप्शन आज वेस्ट होके लैप्स हो गए, तो वेस्ट आज हो गए तो एक्सेलरेशन हो गया, तो आज पूरा खर्चा बुक हो गया, और लैप्स हो गए तो पूरा एसबीपी रिजर्व कहाँ चले गया, रिजर्व में, क्योंकि मैंने बताया वेस्टिंग के बाद लैप्स होता है तो रिजर्व से एडजस्ट होता है पीओएल से। तो उदाहरण के तौर पे दोस्तों मैंने आपको कहा था कि मैं आपको सौ ऑप्शन दूंगा और एक ऑप्शन का खर्चा मेरा सिक्सटी रुपीज था, तो मैं हर साल वेस्टिंग पीरियड चार साल होने के कारण पंद्रह पंद्रह का खर्चा बुक कर रहा था। दो साल में मैंने थर्टी रुपीज का खर्चा बुक कर दिया एक ऑप्शन पे, और थर्ड ईयर बिगनिंग में मैंने एक ऑप्शन आपका कैंसिल कर दिया, तो उस पर थर्टी खर्चा बुक हो चुका है, थर्टी बुक होना बाकी है। अगर मैंने एक ऑप्शन कैंसिल किया है तो मैं पहले उस थर्टी रुपीज का जो बाकी का खर्चा है आने वाले दो सालों का वो अभी बुक करूंगा employee benefit expense to share based payment reserve, तो total share based payment reserve में सिक्सटी इकट्ठा हो जाएगा। और क्योंकि मैंने इसे कैंसिल कर दिया, ऑब्वियसली बात है अब ये वेस्ट नहीं होगा, तो मैं बोलूंगा ये वेस्ट होने के बाद लैप्स हो गया, तो मैं इस पे share based payment reserve to reserve डाल दूंगा। इसका मतलब आपको पीओआरएल में पूरा का पूरा सिक्सटी रुपीज का खर्चा बुक करना पड़ेगा। ये कब है? जब कैंसिलेशन है पर कोई कैश पेमेंट नहीं है। लेकिन अगर कैंसिलेशन हुआ है और बदले में मैंने एम्प्लॉय को कैश पेमेंट कर दिया, मैंने बोला भैया तुम्हारी स्कीम कैंसिल, एम्प्लॉय ने बोला भैया नहीं हो पाएगा, कैसे कर सकते हो आप, अलाउड ही नहीं है ये, तो लीगली अलाउड नहीं, हम स्ट्राइक पे चले जाएंगे, कोर्ट केस कर देंगे। हमने बोला अरे यार ऐसे डराऊं मैं, चलो थोड़ा बहुत पैसा ले लो, कैश ले लो। तो फिर इंड एएस बोलता है कि ऐसी सिचुएशन में अगर आप जो कैश पे कर रहे हो, if that particular cash is equal to the fair value of the option on the date of cancellation, then there is no problem. But if it is more than that, the excess will have to be booked as an expense. Remaining employee benefit scheme to be recognized immediately by debiting employee benefit expense and crediting share-based payment reserve. Kab? When there is a cancellation. If any cash payment on cancellation is given to employee, it will be treated as repurchase of equity. तो कैश पेमेंट अगर हुआ है तो बाय बैक हो जाएगा। अगर आपका cash payment up to fair value of equity instrument on date of cancellation है, तो जिस दिन कैंसिल किया था उस दिन उसकी जो फेयर वैल्यू थी उतने तक का अगर आपका पैसा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसे बायबैक जैसा मान लेंगे। और इस पर्टिकुलर केस में आप क्या करोगे, जो आपने कैश दिया वो टू कैश हो जाएगा और आपके ईसॉप के एसबीपी रिजर्व जो थे वो डेबिट हो जाएंगे और जो भी डिफरेंस है वो रिजर्व से एडजस्ट हो जाएगा। पर अगर आपने कैश पेमेंट फेयर वैल्यू से एक्सेस में कर दिया है equity instrument on date of cancellation, तो उस एक्सेस को पीआरएल में एडिशनली खर्चा बुक किया जाएगा। बाकी जो भी एसबीपी रिजर्व है वो सब जनरल रिजर्व में चले जाएगा। I am sure you need first a question to be done on this, उसके बाद फिर अपन में भी वह <clears throat> एक ऑडियो नोट की सिचुएशन पे आ पाएंगे। तो let me bring you to question on cancellation. यहाँ पे सबसे पहले आपको जो C B eight, nine, ten, eleven, twelve ये सब दिए हुए हैं, ये सब अलग-अलग वेस्टिंग कंडीशंस के क्वेश्चन हैं। अब जो अपन केसेस देख रहे हैं, we are basically discussing cases of modification. Modification के सारे केसेस में let me first show you the case of cancellation. बच्चों क्वेश्चन में आपको क्या दिया हुआ है ध्यान से देखिएगा। I am on page number 783 of your board notes. चार साल का वेस्टिंग पीरियड है, एक एम्प्लॉय को 300 ऑप्शन दिए गए हैं, ग्रांट डेट एक चार अठारह है, फेयर वैल्यू एक चार अठारह पे बीस रुपये पर ऑप्शन थी और 100 एम्प्लॉय है। तो मुझे टोटल चार फैक्टर्स चाहिए, मुझे चारों मिल गए। एक्सपेक्टेड रिटायरल फाइव पर एनम है, तो इसका मतलब चार साल में बीस छोड़ जाएंगे, तो मैं 280 एम्प्लॉय पे खर्चा बुक करूंगा। हर साल कितना खर्चा बुक होएगा, बीस रुपए के हिसाब से सौ एम्प्लॉय, सॉरी टू एट्टी नहीं, पाँच, अस्सी एम्प्लॉय बचेंगे, एम्प्लॉय सौ थे, सॉरी सॉरी, तो मुझे लगता है अस्सी एम्प्लॉय बचेंगे। एक एम्प्लॉय की एक ऑप्शन पे बीस रुपये का खर्चा है, टोटल एक एम्प्लॉय को तीन सौ ऑप्शन देना है, वेस्टिंग पीरियड चार साल है, हर साल का एक लाख बीस हज़ार का खर्चा बुक होगा। तो ये बोल रहे हैं पहले साल में आपने इतना खर्चा बुक कर दिया। अब क्या हुआ देखिए, मैंने स्कीम को कर दिया कैंसिल। ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, स्कीम मैंने क्या कर दी, कैंसिल कर दी। और कैंसिल करके मैंने एम्प्लॉय को क्या किया, I have given cash per option of six rupees, buy back हो गया। तो अब मैंने बोला भैया आप कुछ नहीं मिलेगा, स्कीम कैंसिल और छः रुपये कैश ले जाओ। इस दिन ऑप्शन की जो फेयर वैल्यू थी वो साढ़े पाँच रुपये ही थी।
तब इस केस में मैं क्या करूं? तो जैसे ही आपने स्कीम कैंसिल करी, सबसे पहले आपको क्या करना है, बचा हुआ पूरा खर्चा बुक करना है। तो आप बताओ इस स्कीम में टोटल खर्चा आपका कितना था? 300 ऑप्शन पे 20 रुपए के हिसाब से 60,000। और कितने एम्प्लॉय आपको लग रहा था रुकेंगे आपकी कंपनी में आखिरी तक? 80 इंटू वन बाय फोर, एक बीस आप बुक कर रहे थे, तो आपने एक लाख बीस हजार रुपये का खर्चा बुक किया। किसमें? फर्स्ट ईयर में। अब आपसे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि सेकेंड ईयर में क्या होगा। आंसर अपना सेकेंड ईयर का है। सेकेंड ईयर में इन्होंने कैंसिलेशन में बोला है कि देखो आपने पैसे कितने एम्प्लॉइज को दिए होंगे, तो सेकेंड ईयर में अगर स्कीम कैंसिल की है तो मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि सेकेंड ईयर के जो एम्प्लॉय छोड़ के जाने वाले थे वो अभी छोड़ के गए नहीं है, यानी मेरे एम्प्लॉय अभी कितने हैं, 95 है। तो मैंने 95 एम्प्लॉय को कितना पैसा दे दिया, छः रुपए के हिसाब से 300 ऑप्शन पे इतना। फेयर वैल्यू के ऊपर कितना दिया है, तो फेयर वैल्यू आज की तारीख में साढ़े पाँच रुपए दी, तो मैंने पचास पैसे उसको ज़्यादा दे दिए। यानी आज की तारीख में अगर उसको मैं बोलता कि भाई तू तेरा ऑप्शन आज वेस्ट कर ले जा, क्या कर ले, आज तेरा ऑप्शन जो है वो वेस्ट कर ले, खत्म। तो मैं क्या करता, मैं बचा हुआ पूरा खर्चा बुक कर लेता और वो वेस्ट करके ले जाता, तो मैं उतना क्या करता, बैंक से उससे पैसा रिकवर कर लेता और एसबीपी रिजर्व प्रीमियम में डाल देता। पर मैंने उसको आज ऑप्शन ले जाने के लिए नहीं कहा, मैंने बोला आज तेरा ऑप्शन कैंसिल और मैं तुझे चल ज़्यादा पैसे दे देता हूँ, साढ़े पाँच इसकी वर्थ थी। तो देखो एम्प्लॉई ने इसको रख के इतने समय में साढ़े पाँच रुपये ही उसका गेन है, पर अब मार्केट वैल्यू से ज़्यादा आपने कितना दिया है, पचास पैसे, तो ये बोल रहे हैं कि जो एक्स्ट्रा दे रहे हो ये ज़रूरत नहीं थी फिर भी आप दे रहे हो, तो ये आपका ओवर एंड अबाउट जो पहले का खर्चा है वो है, तो आपको पॉइंट फाइव का एडिशनल एक्सपेंस बुक करना पड़ेगा। तो पचास पैसे का खर्चा कितने एम्प्लॉय को, अज्यूमिंग 95 एम्प्लॉय थे और उनको तीस ऑप्शन है, हर ऑप्शन पे पचास पैसे, इतने रुपए आपको एक्स्ट्रा कहाँ डालना पड़ेंगे, पीओआरएल में। ये आपका पीओआरएल में और खर्चा जाएगा। इसके अलावा और क्या होगा, अब आपने क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे असेंशियली स्पीकिंग आपके शेयर बेस्ड पेमेंट रिजर्व्स कितने थे, तो इन्होंने बोला है कि भैया मैंने पिछले साल एक लाख बीस हज़ार का शेयर बेस्ड पेमेंट रिजर्व का खर्चा बुक किया था, तो वो डेबिट कर दिया और जो भी बैलेंसिंग फिगर बचा वो मैंने रिजर्व में डाल दिया। ये बैलेंसिंग फिगर एक तरह से क्या है, तो मेरे इन 300 एम्प्लॉइज़ के ऊपर 95 के हिसाब से साढ़े पाँच पे इतना बनता है और पिछले साल एक लाख बीस हज़ार मैंने बुक कर दिया था, तो वो डेबिट कर दिया। एनी which ways इसको अभी आप छोड़ दें, ये वाली एंट्री ऐसे ना देखें आप, इनफैक्ट इसको ऐसा देखेंगे कि Rather than this what we will have to say is कि क्योंकि ये ऑप्शन मैंने कैंसिल किया है तो सबसे पहले इसका जो बचा हुआ खर्चा है वो मैं पूरा बुक कर दूंगा। तो ये ऑप्शन पे टोटल कितने खर्चे बुक होना चाहिए थे, तो 95 एम्प्लॉइज की अगर मैं बात करूं तो 95 एम्प्लॉइज पे मुझे कितने ऑप्शन है मेरे, एक ऑप्शन की फेयर वैल्यू ओरिजिनली 20 थी, अभी 95 एम्प्लॉय बचे, एक एम्प्लॉय को मैंने 300 ऑप्शन देने और वेस्टिंग पीरियड हो गया, तो टोटल 5,70,000 रुपए का मेरा आज की तारीख में खर्चा बुक होना चाहिए, जिसमें से मैं एक बीस बुक कर चुका हूँ, तो पहले तो 4.5 लाख वो बुक होगा और उसके अलावा जो एक्स्ट्रा पेमेंट दिया है वो और होएगा, और वो जो 4.5 लाख आप बुक करोगे उसको आप कहाँ डाल दोगे, रिजर्व में। ऐसा अपन क्यों बुक कर रहे हैं या क्यों डिस्कस कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ साफ साफ बोला है कि जब भी स्कीम कैंसिल होती है तो कैंसिलेशन में जो भी आपका रिमेनिंग एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस है relating to the remaining vesting period, इसको आपको इमीडिएटली रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस में डेबिट करके शेयर बेस्ड पेमेंट रिजर्व को क्रेडिट करके। तो ये इस तरह से आपको क्या करना पड़ेगा, we'll have to do accounting for cancellation of the scheme. Today's class, uh, where is the striker? 2037. चलिए let's see this. इससे समझ लो आप। Anar Fertilizer has issued 2000 share option to 10 director for an exercise price of rupees 100 and they are required to stay for next 3 years. तो सबसे पहले नंबर ऑफ ऑप्शंस कितने हो गए, 2000। नंबर ऑफ एम्प्लॉय टोटल अभी कितने हैं, एक्सपेक्टेड टू रिमेन नहीं, टोटल 10 डायरेक्टर है। फेयर वैल्यू ऑफ ऑप्शन आपको 130 रुपये एस्टिमेटेड दी हुई है और 3 साल का वेस्टिंग पीरियड है। Expected director to vest the option 8 है। Expected employee to complete vesting period 8 है। सेकेंड ईयर में कंपनी क्राइसिस में थी और मैनेजमेंट ने डिसाइड किया कि वो स्कीम को कैंसिल कर देगी। जब वो उन्हें बोल रहे हैं कि स्कीम कैंसिल होगी तो फेयर वैल्यू उस समय जब कैंसिल हुई थी तो 90 रुपीस थी, तो पहले उसकी फेयर वैल्यू 130 थी, अब 90 हो गई है। क्यों? क्योंकि what ever reason हमें नहीं पता। Market price of share at cancellation date was 99 rupees. Option की फेयर वैल्यू 90 पर मार्केट प्राइस 99 है।
There was a compensation which was paid to director and since only 9 director were actually currently in employment during the date of cancellation, such scheme hence amount to 95 per option has been given to each of the 9 director. तो कैंसलेशन कैसे अकाउंट फॉर होगा? ओके, तो ये बोल रहे हैं भैया फेयर वैल्यू आपके ऑप्शन की उस समय 90 थी, मार्केट प्राइस 99 थी, मुझे क्या करना उससे, और इसके लिए मैंने डायरेक्टर को एक कंपनसेशन पे कर दिया। तो अभी कितने डायरेक्टर थे? 9 डायरेक्टर थे, तो उनको मैंने कितना कॉम्पनसेशन पे कर दिया कैंसिलेशन का? 95 पर ऑप्शन मैंने उनको कैंसिलेशन का पे कर दिया। तो अब इस केस में अकाउंटिंग कैसे होगी, सबसे पहले आप ये देखिए। नंबर 1, चलिए ये क्वेश्चन मैं कॉपी कर दूंगा, अभी देख लो एक बार इधर, मैं कर देता हूँ कॉपी, ऐसे स्ट्राइकर में है ये। पहले साल में क्या लग रहा था, कितने डायरेक्टर आपके लग रहे हैं कंप्लीट करेंगे? 8। फेयर वैल्यू ऑफ ऑप्शन आपकी कितनी थी? 130, टोटल ऑप्शन 2000, वेस्टिंग पीरियड 3 साल, टोटल खर्चा इतना, तो 1/3 इतना। सेकेंड ईयर में स्कीम कैंसिल हो गई है, कितने ऑप्शंस आपके एम्प्लॉय थे? 9। फेयर वैल्यू ऑफ ऑप्शन कितनी है? 130। नंबर ऑफ ऑप्शन कितने? 2000। तो टोटल खर्चा कितना बुक हो जाना चाहिए? 2340। कितना बुक कर चुके हो? इतना, तो इतना आपको बुक करना पड़ेगा। ये पूरा क्यों करना है? क्योंकि ये कैंसिल हो गई है। तो जैसे ही स्कीम कैंसिल होती है तो पहले बचा हुआ पूरा खर्चा आपको बुक करना पड़ेगा। अब इसके ओवर एंड अबव आपको क्या करना है, तो जो कैंसिलेशन का पैसा आपने दिया है उसमें क्या फेयर वैल्यू से ज्यादा दिया है, तो आप देखिए कैंसिलेशन का कॉम्पनसेशन आपने 95 रुपीज दिया है। कितने डायरेक्टर्स को? 9 डायरेक्टर को। तो ये जो 9 डायरेक्टर को आपने 95 रुपीज दिया है, इसमें मार्केट वैल्यू से आपने जितना ज्यादा दिया है उसको आपको क्या करना पड़ेगा, पी और एल में और डालना पड़ेगा। तो 95 आपने पे किया है और मार्केट वैल्यू नहीं, किसकी, अपने को फेयर वैल्यू ऑफ ऑप्शन देखना है ऑन कैंसलेशन। जिस दिन कैंसिल हुआ उस दिन उसकी फेयर वैल्यू 90 रुपए थी, तो आपको इफेक्टिवली उसको 90 का ही फायदा पहुंचाना चाहिए था, पर आपने उसको फायदा कितने का पहुंचा दिया, 95 का। तो आपने एक तरह से जो ओरिजिनल स्कीम है उसका आज जो वैल्यू थी उससे भी ज्यादा पैसा उसको दिया है। तो ओरिजिनल स्कीम का खर्चा तो मैंने पूरा बुक कर दिया, तो जो एक्सेस दिया उसका खर्चा और बुक करेंगे। तो 5 का एक्स्ट्रा बेनिफिट है। कितने एम्प्लॉइज को देंगे? 9 डायरेक्टर्स को। एक डायरेक्टर के पास कितने ऑप्शन है? 2000 ऑप्शंस। तो एक ऑप्शन पे दो पाँच रुपए, तो 2000 ऑप्शन पे 10,000 रुपए, तो 9 डायरेक्टर के 90,000 रुपए हो जाएंगे। तो ये 90,000 रुपीज आपको एडिशनली पी और एल में एक्सपेंस बुक करना पड़ेगा। तो उसकी एंट्री क्या हो जाएगी आपकी, ये 90,000 रुपये ही आ गया। तो इफेक्टिवली सर इसकी सारी जर्नल एंट्रीज आप बता दीजिए क्या क्या होगी, वो मैं बता सकता हूँ आपको। जर्नल एंट्रीज क्या करेंगे इसकी?
ईयर वन में आपने कितना एक्सपेंस बुक किया था? Employee benefit expense to share based payment reserve. मैं यहीं पे निकाल सकता हूँ। 2000 option, expected 8 employees to complete, fair value 130 into 1 by 3, 693333। Year 2 में अब आप बचा हुआ एक्सपेंस बुक कर दो सबसे पहले, बीइंग स्कीम कैंसल्ड। तो कितना खर्चा बुक होगा? 2000, 9 एम्प्लॉय, 130 पूरा माइनस 693333 जो आपने लास्ट ईयर बुक किया, 23,40,000। डिफरेंस आ जाएगा आपका 1646667। प्लस ईयर 2 के एंड पे आपने एम्प्लॉय को पैसे कितने दिए? तो मैंने डायरेक्टर को 9 डायरेक्टर 2000 ऑप्शन पे 95 रुपीज़ दे दिए। तो टोटल मेरा कैश आउटफ्लो 17,10,000 रुपये का हुआ। इसमें से मुझे पी और एल में मजबूरन 9 डायरेक्टर के 2000 ऑप्शंस पे 5 रुपये का खर्चा एक्स्ट्रा बुक करना है, क्योंकि मैंने ये ज़्यादा दिया है उसको। ये 90,000 रुपीज़ का एक्सपेंस। तो शेयर बेस्ड पेमेंट रिजर्व से मैं कितना डेबिट करूँगा? तो आप ये बोल सकते हैं एक तरह से 9 डायरेक्टर 2000 इंटू 90 के बराबर यहाँ से हो जाएगा। वो बैलेंसिंग फिगर भी आ सकता है, विच इज़ 18,20,000। अब आपका एस बी पी रिजर्व का कितना बैलेंस बच गया है? तो टोटल मेरा S B P reserve 23,40,000 का इकट्ठा हो गया था, जिसमें से 18,20,000 मैंने यूज़ कर लिया। ये 18,20,000 यूज़ हुआ है। इन दोनों का अगर आप टोटल निकालोगे एस बी पी रिजर्व का, तो ये 2340 आता है। अठारह बीस ट्वेंटी थ्री फोर्टी, ये सॉरी ये सोलह बीस होगा, 16,20,000। तो 1620, 2340, 720, ये 7,20,000 रुपये पूरे उठा के कहाँ डाल देंगे अपन? रिजर्व्स में, क्योंकि अब इसकी ज़रूरत नहीं है। ये इसका लॉजिक है। What is this 7,20,000 representing?
सात लाख बीस हजार का रिकन्सिलिएशन किसी को चाहिए, ऐसा अपन ऐसे नॉर्मल बैच में करते हैं। अभी आप समझने के लिए एक बार रिकन्सिलिएशन समझ लो थोड़ा सा। आप देखो आपने कितनी फेयर वैल्यू, खर्चा कितना बुक किया आपने, जितनी फेयर वैल्यू थी ऑप्शन की पूरा खर्चा बुक कर दिया एक सौ तीस रुपये, पर एक सौ तीस के अगेंस्ट में आपने पेमेंट कितना दिया? तो सर मैंने पेमेंट दिया 95, पर एक्चुअल में फेयर वैल्यू जो ऑप्शन की थी जो मैंने दी थी आज की तारीख में जब कैंसिल हुआ तो 90 थी, तो इसका मतलब इस 130 में से मैंने 90 पे कर दिया। पांच जो एक्स्ट्रा पे किए वो तो चलो एक्स्ट्रा बोनस उसको खर्चा अलग से बुक कर दिया, पर मैंने वो 130 की फेयर वैल्यू थी पर उस ऑप्शन की फेयर वैल्यू आज 90 हुई, वो 90 पे किया, तो आपने देखा जाए तो खर्चा 130 बुक किया है जबकि उसमें से पे 90 किया है, तो 40 रुपीज का आपका एक्सेस एक्सपेंस आपने बुक किया है एसबीपी रिजर्व में। ये 40 कितने डायरेक्टर पे बुक किया? 9 डायरेक्टर पे, एक पे कितने ऑप्शन है? 2000, तो सात लाख बीस हजार का आपका एक्स्ट्रा खर्चा बुक करना पड़ा आपको। इसे अपन क्या करेंगे, पीआरएल से रिवर्स नहीं करेंगे, रिजर्व से एडजस्ट करेंगे। इसका लॉजिक और रीजन सिंपल सा क्या है, अपन क्या मानते हैं कैंसिलेशन में पहले पूरे ऑप्शन वेस्ट हो गए फिर लैप्स हो गए, तो वेस्ट करने पे ये खर्चा और फिर लैप्स। हाँ चलिए बोर्ड नोट्स अपडेट कर दें। ये कैंसिलेशन हो गया दोस्तों, इंस्टीट्यूट का हॉट फेवरेट टॉपिक है, एकदम बिंदास बढ़िया अच्छे से आराम से मजे से आपको करवाया मैंने। इसमें आप जो अपने बोर्ड नोट्स में आंसर दिया हुआ है उसको आप थोड़ा सा कंप्लीट करना चाहें तो कर सकते हैं। तो ये जो लास्ट वाला केस है इसमें सबसे पहले अगर स्कीम कैंसिल हुई है, एम्प्लॉय को अपन ने कैश दिए छः रुपये पर शेयर फाइव पॉइंट फाइव की जगह, तो आपको यहाँ पे आइडियली एंट्रीज कैसे करना चाहिए, अगर मैं इसको थोड़ा सिस्टमेटिकली आपको बताऊँ तो instead of putting it like this let's cut it up. अपन ये बोलते हैं कि तीन सौ, सॉरी सेकेंड ईयर में क्या 95 एम्प्लॉइज थे, तो आप सबसे पहले तो आप खर्चा बुक कर लो एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस। कितने एम्प्लॉय हैं आपके? 95। कितना खर्चा बुक करना है? 300 ऑप्शन पे बीस रुपये। पिछले साल आप कितना बुक कर चुके हो? One lakh twenty thousand rupees. तो ये छोड़ के बचा हुआ आज खर्चा बुक कर दो और ये जाएगा एसबीपी रिजर्व में। तो 95 फाइव इंटू तीन सौ इंटू बीस minus one twenty, four lakh fifty thousand rupees. ये अपन ने पहले भी निकाला था। ये कहाँ चले गया? एसबीपी रिजर्व में। ये पहली एंट्री होगी। अब कैंसिलेशन की एंट्री होगी जो मैंने पैसे दिए, तो मैंने पैसे कितने दिए, सबसे पहले क्या होता है एंट्री में कंफ्यूजन कम आए इसके लिए आपने जो पैसे दिए पहले वो देख लो। 95 आपके एम्प्लॉई है, एक एम्प्लॉई के पास 300 ऑप्शन है और आपने एक एम्प्लॉई को छः रुपये दिए।
One lakh seventy one thousand rupees आपने पे किए, किसको? एम्प्लॉय को। इसमें से कितना आपको पीओआरएल में और एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस पीओआरएल में डेबिट करना है, ऑन कैंसिलेशन और बायबैक जो भी लिखना है आपको। तो आपने कितने ज़्यादा दिए, पचास पैसे ही ज़्यादा दिए ना आज की फेयर वैल्यू से, कितने? नाइन्टी फाइव एम्प्लॉय को तीन सौ ऑप्शन पे, तो ये आप डेबिट कर दो वन फोर टू फाइव जीरो। और आप कितना शेयर बेस्ड पेमेंट रिजर्व से उठा सकते हो, तो साढ़े पाँच रुपये की फेयर वैल्यू है आज की तारीख में, तो आप चाहें तो वहाँ से उठा लीजिए। नाइन्टी फाइव इंटू तीन सौ ऑप्शन, one five six seven five zero. अब ये करने के बाद आपका शेयर बेस्ड पेमेंट रिजर्व में क्या बैलेंस बचेगा, तो टोटल मैंने कितना इकट्ठा कर लिया शेयर बेस्ड पेमेंट रिजर्व में, इतना नाइन्टी फाइव एम्प्लॉय पे तीन सौ के ऑप्शन पे बीस के हिसाब से फाइव लाख सेवेंटी थाउजेंड, उसमें से यूज मैंने कितना कर लिया फाइव सेवेंटी में से one five six seven five zero, तो कितना बचा four one three two five zero. ये पूरा उठा के कहाँ डाल दीजिए आप रिजर्व में। सर ये four one three two five zero का एक्सप्लेनेशन दे सकता हूँ मैं। आपने टोटल इस ईसॉप स्कीम की फेयर वैल्यू कितनी ली है, बीस रुपये पर ऑप्शन है, है ना। तो आपको लॉजिक देता हूँ मैं four one three two five zero का। बीस रुपये ऑप्शन की वैल्यू है, जिसमें से साढ़े पाँच रुपये आपने क्या किए, पेमेंट करा, किया छः है पर उसमें पचास पैसे ज़्यादा किए, तो साढ़े पाँच आपने पे कर दिए। तो इफेक्टिवली देखा जाए तो बीस में से साढ़े पाँच का आपका एक्चुअल खर्चा हुआ है, तो कितना खर्चा नहीं हुआ है पर बुक हुआ है फोर्टीन पॉइंट फाइव। कितने एम्प्लॉय पे, नाइन्टी फाइव एम्प्लॉय पे, और एक के पास कितने ऑप्शन है तीन सौ, तो four one three two five zero reserve में चले जाए। लॉजिकली मैच भी होएगा, ऐसा नहीं है। ये रिकन्सिलिएशन सिर्फ आपके फुल सेटिस्फैक्शन के लिए क्या हुआ है कैसा हुआ है, ये इस तरह की एंट्रीज होना चाहिए थी इसमें आइडियली, ठीक है। तो ये आपका कैंसिलेशन हो गया है विद बायबैक। इसे बोलते हैं दोस्तों बायबैक की अकाउंटिंग। आगे कहीं पर भी मैं ईसॉप में बायबैक बोलूँ तो समझ जाना यही होगा। स्टेप वन, मान लो स्कीम आज वेस्ट हो गई तो बचा हुआ खर्चा बुक कर दो। स्टेप टू, आज जो फेयर वैल्यू ऑप्शन की है उतना पेमेंट अगर आपने किया है तो और खर्चा बुक मत करना, बस उसको एसबीपी रिजर्व से एडजस्ट करके एक्सेस को आप प्योर सॉरी रिजर्व में ट्रांसफर कर देना, पर उससे ज्यादा दिया है तो उसको एडिशनली ये भी आपको एक्सपेंस बुक करना पड़ेगा। एक नंबर काम हो गया है ये। इसके साथ ही आपका कैंसिलेशन बायबैक कंप्लीट। इसके अलावा मेरे पास कपल ऑफ एग्जाम्पल्स और दूसरे भी हैं किससे related, other modifications other than what cancellation, let's go through them once and उसके बाद फिर मैं डाउट्स लूंगा।
तो इसी पर्टिकुलर केस में आपको अलग अलग सिचुएशन दी गई है। Let's take situation number one, modification second year beginning में हुआ है ऐसा कहा है, इसलिए अपन ने नंबर ऑफ डायरेक्टर 95 लिए ये सोच के, या एम्प्लॉय 95 लिए ये बोल के कि सेकेंड ईयर बिगनिंग में कोई छोड़ के नहीं गया होगा, फर्स्ट ईयर वाले। वापस से स्कीम क्या थी, चार साल की स्कीम थी, तीन सौ ऑप्शंस दिए थे, एक की बीस वैल्यू थी, सौ एम्प्लॉय थे, पाँच छोड़ के पहले साल गए, हर साल लग रहा है पाँच जाएंगे। अब मैंने स्कीम में क्या किया है, I have done a modification और स्कीम इंक्रीज कर दी है to four hundred option पर एम्प्लॉय। वाओ, तो आप बताओ कितने एम्प्लॉय को, सॉरी कितने बेनिफिट आप और दे रहे हो, सौ। तो जो लॉजिक था वो सबसे पहले ये फेवरेबल है अनफेवरेबल, फेवरेबल। तो इसमें क्या करते हैं, पुरानी स्कीम का खर्चा जो बुक हो रहा था वो होते रहेगा। तो पुरानी स्कीम में कितना खर्चा बुक हो रहा है, एक बीस, वो होते रहेगा। और आपने सौ ऑप्शन और दिए तो उसको अब आप प्रोस्पेक्टिवली रिमेनिंग थ्री इयर्स में खर्चा बुक कर लो। सौ ऑप्शन आपको लगता है अस्सी डायरेक्टर एक्सरसाइज करेंगे, नाइन्टी फाइव है और पंद्रह छोड़ के जाएंगे। और आपकी इस पर्टिकुलर केस में फेयर वैल्यू कितनी है, बीस, तो इस लॉजिक से आपने क्या कर दिया, ये खर्चा बुक कर दिया। हालांकि यहाँ पे आपको फेयर वैल्यू मॉडिफिकेशन डेट की लेना चाहिए थी, क्यों? क्योंकि ये माना जा रहा है एक तरह से कि आपने आज उनको सौ की एक्स्ट्रा बेनिफिट दे दी है, नई स्कीम है। तो अगर आपको आज की फेयर वैल्यू दी होती तो आप एक्स्ट्रा सौ पे वो फेयर वैल्यू यूज करते, पुराने सौ पे नहीं, पर वो नहीं दी है तो फिर अपने को उससे ही बुक करना है। चलिए colour change, example change. Exercise price मैंने रिड्यूस कर दी जिससे फेयर वैल्यू पर ऑप्शन पच्चीस रुपए हो गई। तो ओरिजिनली फेयर वैल्यू बीस थी, मुझे उससे मतलब नहीं है। सेकेंड ईयर बिगनिंग में कितनी थी, ट्वेंटी टू, मैंने बढ़ा के कितनी कर दी, पच्चीस। कितने का और फायदा दिया आज की तारीख में, तीन, तो मुझे बीस से कंपेयर नहीं करना। तो पुराना खर्चा वन ट्वेंटी जो बुक हो रहा था वो, और तीन रुपए का खर्चा और बुक होगा, तीन सौ ऑप्शन एट्टी एम्प्लॉइज। तीन रुपए का खर्चा तीन सौ ऑप्शन एट्टी एम्प्लॉइज पे, कितने सालों में, remaining vesting period of three years. Next, चलिए colour change, vesting period is reduced to total of three years. तो चार से तीन कर दिया तो ये एक्सेलरेशन है, तो इसमें पुरानी स्कीम भी चेंज होएगी। तो इनफैक्ट इस पर्टिकुलर केस में एम्प्लॉय के लिए ये फेवरेबल है। अब आपको क्या बोलना पड़ेगा कि मुझे टोटल खर्चा कितना बुक करना है, तीन सौ ऑप्शन इंटू ट्वेंटी क्या हो जाएगी आपकी फेयर वैल्यू पर ऑप्शन, वो चेंज नहीं होगी। यहाँ पे आप एक करेक्शन कर देना, ये एट्टी की बजाय एट्टी फाइव होएगा, क्योंकि अब आपका वेस्टिंग पीरियड अगर तीन साल हो गया है तो तीन साल में क्या लग रहा है कितने डायरेक्टर्स आपके बचेंगे, एट्टी फाइव बचेंगे। तो you have to take eighty five into two by three, ये आपका टोटल खर्चा आपको बुक करना है। तीन सौ इंटू बीस into eighty five into two by three, three lakh forty thousand rupees.
और अभी बुक कर चुके हो एक बीस, तो इसका मतलब आप टू लाख ट्वेंटी थाउजेंड का और खर्चा बुक कर देंगे। सर ऐसे बोर्ड नोट्स में करेक्शन है क्या? नहीं, वो ये पर्टिकुलर एक टेबल में थे, इनफैक्ट ये यहाँ पे हो गए आपके, और कहीं तो ऐसा नहीं है ना? नहीं, ऐसा तो कुछ नहीं है होपफुली। अगला चलिए, नंबर ऑफ ऑप्शन रिड्यूस कर दिए 200 पे। ओ my God, पहले कितने थे 300, अब कितने कर दिए 200। ये अनफेवरेबल है पर इसको कैंसिलेशन जैसा ट्रीट करेंगे। तो कैंसिलेशन में ओरिजिनल स्कीम में जो आपके ऑप्शन थे कितने 300, उसमें से कितने हो गए 200। तो 200 पे आप अकाउंटिंग चलने दो और 100 का बचा हुआ पूरा खर्चा अभी बुक कर दो। तो कैंसिलेशन में जो आपके 100 ऑप्शन है, इन 100 ऑप्शन पे आपको फेयर वैल्यू कितनी है 20 रुपए, और कैंसिल आज हो गए तो आज की तारीख में आपको इस पे बचा हुआ पूरा खर्चा बुक करना है। तो ये भी आपको सही करना पड़ेगा। यहाँ पे आपको एक्सपेंस कितने लेना पड़ेंगे, 95 का बुक करना पड़ेगा, क्योंकि आज डायरेक्टर आपके कितने बचे हैं दोस्तों, 95 डायरेक्टर्स हैं, और 95 डायरेक्टर थे और आपने कैंसिल कर दी, तो ये 95 से बुक होगा। तो you will have to do this as a correction. तो 20 इंटू 95 इंटू 100, 1,90,000। चलिए, तो ये 1,90,000 रुपये होएगा यहाँ पे। क्यों? क्योंकि आपके 100 ऑप्शन आज वेस्ट हो गए। कितने के ऐसा मानेंगे अपन, जितने एम्प्लॉय थे 95 थे तो पूरे के वेस्ट हो गए, तो ये खर्चा प्लस जो पुरानी स्कीम है उसमें जो बचे हुए ऑप्शन है उस पर जैसे खर्चे बुक हो रहे थे वैसे, तो 200 है, 20 फेयर वैल्यू थी, अपने को लग रहा है एम्प्लॉय 4 साल में तो 80 बचेंगे, तो उन 80 के ऊपर आपको 80,000 रुपीज बुक करना है। तो आपको ये 80 सही है क्या? क्यूमुलेटिव बुक करना पड़ता है ना, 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 ना। इसको आप ऐसे रख लीजिए, हाँ ये ठीक है 80 ऐसे। आप इनफैक्ट ऐसे मत करो, इसको ऐसे कर लो, 200 ऑप्शन, 20 की फेयर वैल्यू, 80 एम्प्लॉय पूरा करेंगे और टू बाई फोर है क्यूमुलेटिव, प्लस 100 ऑप्शन, 20 की फेयर वैल्यू, 95 एम्प्लॉय, इतना टोटल खर्चा चाहिए मुझे। 200 इंटू बीस इंटू अस्सी into two by four, one lakh sixty thousand. सौ इंटू बीस इंटू नाइन्टी फाइव, one lakh ninety thousand. तो टोटल तीन पचास बुक होना है। एक बीस में पहले बुक कर चुका हूँ, तो two lakh thirty thousand current year में और एक्सपेंस बुक होएगा, ये ऐसा हो जाएगा। ठीक है दोस्त, तो इतना खर्चा आपको और बुक करना पड़ेगा। ये कैसे निकाला वो क्यूमुलेटिव वाले लॉजिक से। नेक्स्ट चलिए, कलर चेंज हो जाए एक बार फिर से।
मैंने ऑप्शन को रीप्राइस किया है और एक्सरसाइज प्राइस बढ़ा दी है, तो ये अनफेवरेबल है तो इसे सिंपली इग्नोर कर देंगे, तो मेरा वही एक बीस का ऑप्शन एक बीस का होता रहेगा। हाँ, अब अगर मुझे लग रहा है कि इससे नंबर ऑफ एम्प्लॉय मेरे शायद कम हो जाएंगे तो डेफिनेटली वो एस्टिमेट मैं चेंज कर सकता हूँ। और फाइनली वेस्टिंग पीरियड यहाँ पे मैंने क्या किया है, बढ़ा दिया है, पाँच साल कर दिया है, ये भी अनफेवरेबल है तो इसे इग्नोर करेंगे, तो जो पहले खर्चा बुक हो रहा था उतना ही बुक करेंगे, एक बीस। अब ये नहीं सोचना है आपको कि पाँच साल में वेस्टिंग कितने एम्प्लॉय रहेंगे, नहीं, आपको इस पूरे को इग्नोर करना है। तो आपको सोचना है ओरिजिनल स्कीम में चार साल वेस्टिंग पीरियड था, चार साल में कितने बचने की उम्मीद है, अस्सी एम्प्लॉय, तो अस्सी के ऊपर प्रोविजन बनाया जाएगा। ये इस तरह से पूरे कैलकुलेशन होंगे। इसमें कुछ करेक्शंस है, वो वाले करेक्शंस आप लोग कर लीजिएगा। अपनी रेगुलर बैच में हम लोग क्लास में डिस्कस सेपरेट में बाद में ये करेक्शंस करवाए हुए हैं, तो यहाँ पे बोर्ड नोट्स में शायद उसको अपडेट नहीं किए होंगे, बट नेवरदलेस आप यहाँ पे प्लीज़ कर लीजिएगा। तो ये आपका फाइनल सोल्यूशन हो जाएगा। This is the way we'll have to solve. ये वाला क्वेश्चन आपको लगे तो ये जो मैंने अपडेट किया है ये मैं इधर पेस्ट कर देता हूँ आपको। Modification including cancellations. Cancellation is also a type of modification. ठीक है जी, चलिए इसे अपडेट कर देते हैं। और इसी के साथ अब आपका किसका डिस्कशन कंप्लीट हो जाता है, शेयर बेस्ड पेमेंट का। किसी ने बीच में एक बहुत बढ़िया क्वेश्चन पूछा था, उसने पूछा कि सर सपोज हमने मॉडिफिकेशन किया है पर उसमें पोस्ट वेस्टिंग डेट की कंडीशंस हमने मॉडिफाई कर दी तो क्या होगा। कितना बढ़िया सवाल पूछा लड़के ने। तो आप बताइए अगर पोस्ट वेस्टिंग डेट की मॉडिफिकेशन कर दिया है कंडीशंस का, यानी कि हमने लॉक इन पीरियड बढ़ा दिया या कम कर दिया, तो अब आपको वापस से क्या सोचना है, ए इस मॉडिफिकेशन से क्या फेवरेबल है या अनफेवरेबल है। अगर ये अनफेवरेबल है तो इग्नोर कर दो, और अगर ये फेवरेबल है तो उस केस में आपको देखना पड़ेगा कि before modification, on the date of modification आपकी फेयर वैल्यू क्या थी स्कीम की, और लॉक इन पीरियड कम कर देने से फेयर वैल्यू कितनी बढ़ गई है, जो इंक्रीमेंट ऑफ फेयर वैल्यू है वो रिमेनिंग वेस्टिंग पीरियड में आपको खर्चा बुक करना पड़ेगा। ठीक है जी, चलिए तो अब आपको आई थिंक अब डिमांड सिर्फ वॉइस नोट की आ रही है, एक बार पूरा वॉइस नोट अच्छे से सुन लेना आप, उसके बाद आपके कोई सवाल अगर बच जाते हैं तो वो सवाल पूछ लीजिएगा। अदरवाइज ये modification, cancellation, acceleration of scheme यानी वेस्टिंग पीरियड कम होता है तो क्या होता है वो आ गया। Before I talk about the voice note, you can also quickly have a look at this particular thing. This is also going to give you a help. Favorable to employee है, रीप्राइजिंग हुआ है, ऑप्शन बढ़े, वेस्टिंग पीरियड रिड्यूस हुआ है। इन सभी केसेस में इंप्रूवमेंट रिमेनिंग वेस्टिंग पीरियड में just like a new scheme.
लेकिन जो ओरिजिनल स्कीम है आपकी that will be continued except अगर वेस्टिंग पीरियड रिड्यूस हुआ है तो फिर रिड्यूस वेस्टिंग पीरियड लिया जाएगा। कितना बढ़िया समझाया। नेक्स्ट, अगर वो अनफेवरेबल टू एम्प्लॉई है और अनफेवरेबल में आपका वेस्टिंग पीरियड इंक्रीज हुआ है या रीप्राइजिंग हुई है, तो ऐसी सिचुएशन में आप इसे इग्नोर कर दीजिएगा और जो पुराना खर्चा था वही बुक करते रहिएगा। लेकिन अगर ऑप्शन रिड्यूस हो गए तो फिर ये कैंसिलेशन कहलाएगा। तो सबसे पहले आपके जितने ऑप्शन रिड्यूस किए हैं उसे आप कैंसिलेशन मान के उस पर जो खर्चा बनता है वो तो immediately in the case of cancellation book कर दो। प्लस अगर कोई बायबैक हुआ है यानी कैश पेमेंट हुआ है, बायबैक बाय कैश पेमेंट अगर कुछ हुआ है तो उस बायबैक बाय कैश पेमेंट में आपको excess paid over fair value on date of buyback cancellation और date of modification if any will be additionally debited to PRL. और जो भी एसबीपी रिजर्व का बैलेंस है उसको आप रिजर्व में ट्रांसफर कर देंगे और जो रिमेनिंग ऑप्शन मॉडिफाइड स्कीम के हैं वो पहले जैसे अकाउंट फॉर होते रहेंगे। इसमें नंबर ऑफ एम्प्लॉय आप जो कंसिडर करोगे वो कैसे करोगे, एक्सपेक्टेड रिटायरल हो सकता है इसमें कुछ अब आपके एस्टिमेट इसलिए भी चेंज हो गए क्योंकि स्कीम मॉडिफाई करी है आपने, तो अब हो सकता है आपने स्कीम अनफेवरेबल करी है तो आपको लग रहा है आप नंबर ऑफ एम्प्लॉय कम रुकेंगे, या हो सकता है स्कीम आपने फेवरेबल फॉर्म में मॉडिफाई करी है तो अब आपको लग रहा है नंबर ऑफ एम्प्लॉय शायद ज़्यादा रुक जाएँगे। तो जो भी आपको लग रहा है नंबर ऑफ एम्प्लॉय चेंज होंगे वो चेंज तो कंसिडर करना ही है, क्योंकि नंबर ऑफ एम्प्लॉय हमेशा हम री एस्टिमेट करते रहेंगे बिकॉज वो सर्विस कंडीशन पर बेस्ड है और सर्विस कंडीशंस के केस में हम चेंजेस को इग्नोर नहीं करते। Whenever in a scheme of employee share based payment which is equity settled, that means equity shares are to be issued to the employees. If there is a modification in the scheme, which essentially means that the terms of the scheme have been modified, which means the vesting period has been changed in comparison to the original period or number of options have changed or the exercise price has changed. In all these cases, number one, if the change is favorable to the employee, you will do two things. One, पुरानी स्कीम में जो खर्चा जैसे बुक होते रह रहा था वैसे होते रहेगा। अगर चेंज अनफेवरेबल है तो आप उस अनफेवरेबल चेंज को इग्नोर करेंगे और जो पुराना खर्चा आप बुक कर रहे थे, सॉरी, If there is a modification of an employee equity settled share based payment plan, which means कि टर्म्स चेंज हुई है, तो ये टर्म्स में number of options, vesting period या एक्सरसाइज प्राइस चेंज हो सकती है। अगर ये चेंज फेवरेबल टू एम्प्लॉय है तो उस केस में जो आपकी ओरिजिनल स्कीम थी उसमें जो अकाउंटिंग चल रही है चलते रखेंगे, एक्सेप्ट अगर वेस्टिंग पीरियड रिड्यूस हुआ है तो फिर आप ओरिजिनल वेस्टिंग पीरियड जो ले रहे थे उसे रिड्यूस करके कंसिडर करेंगे। प्लस जो आपने स्कीम मॉडिफाई करने से जो एक्स्ट्रा बेनिफिट एम्प्लॉय को दिए हैं by increase in fair value due to reduced exercise price और इंक्रीज नंबर ऑफ ऑप्शन, उसे आज एक नई स्कीम इशू करी ऐसा मानते हुए रिमेनिंग वेस्टिंग पीरियड में खर्चा बुक करेंगे। लेकिन अगर ये अनफेवरेबल चेंज है, यानी कि वेस्टिंग पीरियड अगर बढ़ा है या एक्सरसाइज प्राइस बढ़ाई गई है जिससे फेयर वैल्यू कम हो गई है, तो आप इसे इग्नोर कर दोगे और जो पहले आप खर्चा बुक कर रहे थे करते रहेंगे। हो सकता है इससे अब आपको नंबर ऑफ एम्प्लॉय जो रुकेंगे वेस्टिंग पीरियड खत्म होने तक ये कम लग रहे हों, तो वो चेंज तो कंसिडर करेंगे, बट जो एक्सरसाइज प्राइस बढ़ा देने के कारण या वेस्टिंग पीरियड बढ़ा देने के कारण आपके खर्चे चेंज नहीं होंगे। लेकिन अनफेवरेबल में आपने अगर एम्प्लॉय के ऑप्शंस कम कर दिए तो माना जाएगा कि कैंसिलेशन हुआ है, जितने ऑप्शन कैंसिल हुए हैं उस पर आप ये सोचो कि आज सारे एम्प्लॉय जो कंपनी में होते सबके पास वो ऑप्शन वेस्ट हो गए, तो आप पूरा employee benefit expense to share based payment reserve book कर दीजिए और ये पूरा एसबीपी रिजर्व जितने ऑप्शन कैंसिल हुए इसको रिजर्व में डाल दिया जाएगा। लेकिन जो ऑप्शन कैंसिल हुए हैं उन ऑप्शन पे आपने कोई कैश दी है तो आप एसबीपी रिजर्व से कैश पेमेंट कर सकते हो, प्रोवाइडेड आपकी cash is up to the fair value of that option on the date of modification. लेकिन डेट ऑफ मॉडिफिकेशन पे यानी कैंसिलेशन पे फेयर वैल्यू जो ऑप्शन की है उससे ज्यादा पैसा दिया है तो वो एक्सेस का और खर्चा बुक होएगा पीआरएल के थ्रू। बाकी जो ऑप्शन कैंसिल नहीं हुए उसकी अकाउंटिंग जैसी नॉर्मल चलती रही है वैसी चलती रहेगी। इस पूरे डिस्कशन में आपको यह भी ध्यान रखना है कि अगर आपके एम्प्लॉय के लिए फेवरेबल किया है कोई ऑप्शन, तो फेवरेबल ऑप्शन में जो इंक्रीज इन फेयर वैल्यू है वो कंसिडर करते समय अगर कोई कैश पे हुई है अदर देन कैंसिलेशन, तो increase in fair value will be नई स्कीम की आज की फेयर वैल्यू माइनस पुरानी स्कीम की आज की net fair value which is net of any cash paid in the old scheme. ये इंक्रीमेंट एक्सपेंस का रिमेनिंग वेस्टिंग पीरियड में एडिशनली बुक करना पड़ेगा। ठीक है जी, ये आपका मॉडिफिकेशन का वॉइस नोट हो गया।
और इसके साथ आपका किसका डिस्कशन कंप्लीट हो गया, तो this completes your discussion with respect to modification. ठीक है, तो इक्विटी सेटल्ड प्लान अपने कंप्लीट हो गए। अब पाँच मिनट अपन डाउट शाउट पे लेते हैं। अब इसका आपका कोई डाउट है तो पूछिए। चलिए, Okay, let's come to the doubts. If you have any doubts, guys, tell me. ESOP cancel हो गए तो आप अननेसरी खर्चा नहीं बुक कर रहे हो क्या? तो दोस्तों ऐसा माना जा रहा है कि ईसॉप कैंसिल क्यों हुए, क्यों? क्योंकि शायद मार्केट वैल्यू चेंज हुई हो, ऐसे कोई रीजंस हुए हैं। तो इंड एएस क्या बोलता है कि यार ग्रांट डेट पे ही हमने बुक कर लिया था खर्चा। तो सही मायने में इंड एएस की सोच ऐसी है कि जिस दिन आपने एम्प्लॉय को ऑप्शन ग्रांट किया उस दिन आपके हाथ से तो निकल गया था वो ऑप्शन, आपके पास ऑब्लिगेशन उसी सर पे उसी दिन पे आ गया था, तो आपको उसी दिन खर्चा बुक कर लेना था। पर क्योंकि आप एम्प्लॉय से सर्विस ले रहे हो तो हम डेफर करने दे रहे थे। तो अब इस पर्टिकुलर केस में ये खर्चा तो हम आपसे बुक कराएंगे ही कराएंगे। कितने साल में बुक कराना है वो उसके वेस्टिंग पीरियड पे डिपेंडेंट था। अब किसी कारण से आपने बीच में ही वेस्टिंग पीरियड खत्म कर दिया या बढ़ा दिया, कुछ कर दिया और स्कीम कैंसिल कर दी, तो हम बोलेंगे नहीं वो खर्चा तो बुक करना तय हो चुका है, वो तो बुक करना ही पड़ेगा। चलिए, डीटीए डीटीएल का इफेक्ट इसके ऊपर आएगा क्या, शेयर बेस्ड पेमेंट पे आएगा, उसको आखिरी में डिस्कस करेंगे, आज की क्लास में डिस्कस होगा। उस पर आईसीआई में एक बढ़िया क्वेश्चन भी है। हाँ, केस सी में 85 क्यों लिया गया? क्योंकि अब आपके नंबर ऑफ एम्प्लॉय कितने expected to complete the vesting period है, तो वेस्टिंग पीरियड पहले चार साल था, अब तीन हो गया, तो तीन साल में हर साल बोला हुआ है पांच एम्प्लॉय छोड़ के जाएंगे तो फिफ्टीन छोड़ के जाएंगे, इसके लिए number of director vesting period चार से तीन होने पे एट्टी फाइव लिया गया। Revision bullet three on YouTube मुश्किल है। ओके सर ब्रेक दे दीजिए, चाय नहीं, ओके ब्रेक ले लेंगे। प्रेजेंट वैल्यू क्यों नहीं लेते, बहुत बढ़िया सवाल पूछा है। ये शेयर बेस्ड पेमेंट में प्रेजेंट वैल्यू इसलिए नहीं दी जाती क्योंकि फेयर वैल्यू ऑफ ऑप्शन जो निकाली जाती है उसमें हम प्रेजेंट वैल्यू को भी फैक्टर इन कर देते हैं। ऑप्शन प्राइसिंग में प्रेजेंट वैल्यू वहीं कंसिडर हो जाती है, नंबर वन। नंबर टू, इसी कारण से मैंने आपको एक फाइनेंशियल गारंटी का जो वन जीरो नाइन का क्वेश्चन था उसमें कहा था कि फाइनेंशियल गारंटी वगैरह इन सब में जो फेयर वैल्यूज आती हैं उसमें क्या होता है, ये ऑप्शंस होते हैं उनमें फेयर वैल्यू में सब में डिस्काउंटिंग फैक्टर इनबिल्ट होता है इन द प्रीमियम प्राइस, तो कभी भी वहाँ डिस्काउंटिंग ओवर एंड अबव नहीं करते, जबकि इंस्टीट्यूट ने अपने एमटीपी के क्वेश्चन में किया था। चलिए, बोर्ड नोट वाले एग्जाम्पल में हमें फाइव परसेंट पर एनम का फाइव पर ईयर क्यों किया? फाइव परसेंट नहीं है, फाइव पर एनम ही है बेटा। Employees expected and actual retirement are five per annum, ना कि फाइव परसेंट पर एनम, ठीक है।
अगर वेस्टिंग पीरियड सपोज चार से छः साल हो गया है तो आप पूरा खर्चा चार में बुक कर दो, पांचवें छठे साल में आपको कोई खर्चा बुक नहीं करना है, कोई ऑप्शन उस समय वेस्ट भी नहीं होंगे। कोई एम्प्लॉय उस दौरान छोड़ के चले गए तो मान लेना उसके ऑप्शन लैप्स हो गए, और अगर लैप्स हो गए तो आप क्या करोगे, उतने ऑप्शन का SBP reserve to general reserve reserve में डाल दोगे, पर खर्चा चार में ही बुक होगा अगर वेस्टिंग पीरियड बढ़ रहा है तो। कैंसिलेशन का वॉइस नोट इसी में है बेटा। मेरे शेयर बेस्ड पेमेंट रिजर्व है तो मेरा पी एंड एल क्यों हिट करना है, क्योंकि देखो आपने अपने शेयर बेस्ड पेमेंट स्कीम में जो एम्प्लॉय को बेनिफिट पहुंचाया था, अगर आप उस स्कीम की वैल्यू जितना बेनिफिट दे रहे हो तो आप एसबीपी यूज करो, उससे ज़्यादा दे रहे हो तो फिर आप एसबीपी यूज नहीं कर सकते, भले ही आपके पास एसबीपी का बैलेंस है, वो एक्स्ट्रा पेमेंट है, एकदम लॉजिकल है। सर अगर डायरेक्टर को कभी 85 ही पे किया गया इंस्टेड ऑफ 95 रुपीज तो पीएल में और कोई खर्चा बुक नहीं होगा, आप कोई गेन भी बुक नहीं कर सकते उस केस में, तो एसबीपी रिजर्व ज़्यादा ट्रांसफर होगा रिजर्व्स में। Why are we taking fair value of option and we should take fair market value of share and exercise price? ये तो मैंने शुरू में एकदम डिस्कस किया था, लेट ज्वाइन किया होगा शायद आपने। फेयर वैल्यू इसलिए लेते हैं क्योंकि इंट्रिंसिक वैल्यू नहीं ली जाती, क्योंकि इन पर्टिकुलर केस में आज मैं आपको बोलता हूँ कि फोर्टी रुपीज़ का शेयर मैं आपको दस में दे रहा हूँ तो इसकी तीस रुपये वैल्यू है, पर मैं बोलूँगा आज नहीं दे रहा, तीन साल बाद दूंगा। फिर मैंने बोला तीन साल बाद दूंगा तो वो आपको एक साल तक रखना पड़ेगा, लॉक इन रहेगा। और मैंने कहा तीन साल बाद ऐसा नहीं है तीन साल खत्म होते से ही ले लो, उसके अगले तीन साल में कभी भी ले लेना। तो ये सब चीज़ें कहीं ना कहीं क्या कर रही है, इसकी वैल्यू को चेंज कर रही है, तो इसलिए इंट्रिंसिक वैल्यू यूज नहीं की जाती। बोर्ड नोट्स में कुछ क्वेश्चन के सिर्फ सोल्यूशन है, बोर्ड नोट्स नहीं है, वो सारे कॉन्सेप्ट बिल्डर में आपको अभी कॉपी करके दे देता हूँ। ये सब प्रैक्टिस किए हैं जिनके सोल्यूशंस वहाँ पर अवेलेबल हैं, तो आप चाहो तो वहाँ से देख लेना। इधर कॉपी कर देता हूँ मैं तुमको। चलिए और बताइए भाई, कोई डाउट्स हैं तो? मेरी नोटिंग भी दे देता हूँ आपको।
चलिए बेटा, इससे आपका कल्याण होना चाहिए। आगे देखते हैं और क्या। What if we pay cash less than fair value, तो उस केस में आप पीआरएल में कोई प्रॉफिट बुक नहीं करोगे। सर एम्प्लॉय एक्सरसाइज पीरियड में छोड़कर गया तो एसबीपी रिजर्व कहाँ जाएगा? अगर आपको लगता है कि मेरे तीन एम्प्लॉय थे, तीन की सौ रुपये फेयर वैल्यू थी और तीन साल का वेस्टिंग पीरियड था, पहले साल आपने सौ का खर्चा बुक किया, लग रहा था तीनों रुकेंगे, दूसरे साल आपने सौ और बुक किया, तीनों थे, लग रहा था तीनों बुक करेंगे, और से थर्ड ईयर के बिगनिंग में तीनों छोड़ गए, तो इस पर्टिकुलर केस में जो आपका एसबीपी रिजर्व का बैलेंस है वो पीआरएल में ट्रांसफर होगा। ये क्या हुआ है, ये वेस्टिंग डेट से पहले आपका एस्टिमेट चेंज हुआ है, ये पीआरएल से एडजस्ट होता है। वेस्टिंग के बाद अगर कोई लैप्स होते हैं तो वो रिजर्व में जाता है, ये सबसे शुरू में बताया था मैंने। चलिए, question bank with annotation file upload कर दो, बोलने की जरूरत ही नहीं है, रोज कर देता हूँ मैं क्लास के बाद गूगल ड्राइव पे। बम्मास का एक्सट्रैक्ट जितना शेयर करना था कर दिया। दिसंबर बीस के लिए कोई रिवीजन बुलेट मिलेगा क्या? दिसंबर इक्कीस पूछ रहे हैं शायद आप, ये वही तो चल रहा है, और क्या दे रहा हूँ मैं, एफ आर पावर वही तो है, अलग से कोई रिवीजन बुलेट नहीं है। कैंसिलेशन पे जो डिफरेंस फेयर वैल्यू का निकालेंगे वो सेम एज इम्प्रूवमेंट कैलकुलेशन जैसा होगा क्या? हम्म, सीधा सीधा भैया जो कैश पे करी माइनस जो फेयर वैल्यू, अब आप इसको वैसे कंक्लूड कर सकते हो। लेक्चर थ्री का फास्ट स्टूडेंट्स को शेयर करना है तो आप फास्ट स्टूडेंट केयर पर मेल लिखिए, लेक्चर थ्री का मैं बुलेट चाहिए वो आपको दे देंगे। और इनफैक्ट मुझे क्लास के बाद एक मैसेज कर दीजिएगा उसमें, तो मैं ऐप में ही अपलोड करवा दूंगा दो तीन दिन में, तो आप ऐप पे ही देख लीजिएगा। टैक्स इफेक्ट बाद में डिस्कस करेंगे। चलिए, तो what we will do now is, अभी ब्रेक मांग रहे हैं बच्चे तो ठीक है, अब ब्रेक ले लेते हैं। ब्रेक के बाद में अब हमारा डिस्कशन क्या होगा, तो एम्प्लॉइज के केस में सेकंड पार्ट हमारा इक्विटी सेटल्ड और थर्ड पार्ट इक्विटी और कैश सेटल्ड होगा। फिर उसके बाद गुड्स और सर्विस और कुछ स्पेशल केसेस वो करके I think share based payment आज कंप्लीट कर पाएंगे। Thank you. डिश क्या हूँ।